Hello everyone, क्या हाल चाल, कैसे हैं? Good morning to each and every one of you. So this class is basically for all ISC class 12 students जो जो 2025 में अपना बोर्ड एग्जामिनेशन देने वाले हैं, तो दोनों के लिए ही ये वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा और बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर होने वाले हैं इस पर्टिकुलर वीडियो से। सो, आज अपन बात करने वाले हैं CONTINUITY के बारे में, पर उससे पहले स्टार्ट करने से पहले भाई मेहनत की जा रही है, प्लीज़ वीडियो को लाइक तो कर दिया करो यार, लाइक करने में क्या ही दिक्कत है। So good morning to each and every one of you. I hope Sunday को मज़े किए होंगे, आराम किया होगा, एक अच्छा दिन रहा होगा, वीकेंड। और आज हम लोग करने वाले हैं CONTINUITY. सो CONTINUITY में बहुत सारे लोगों को दिक्कत आती है, परेशानी आती है। अब क्या दिक्कतें हैं, क्या परेशानियां हैं, किस तरीके से इन परेशानियों को, दिक्कतों को दूर करना है, ये सारी बात हम लोग यहाँ पे करने वाले हैं। सो ओके भाई, लाइक कर दो यार, लाइक करने में क्या ही जाता है भाई, इसमें तेरा घाटा है, मेरा कुछ नहीं जाता, इसमें कोई भी किसी का घाटा नहीं है और आपका कुछ भी नहीं जाता। चलिए सो स्टार्ट करते हैं क्लास को और बात करेंगे आज हम लोग CONTINUITY की। सो CONTINUITY क्या होता है, कॉन्टिन्यूअस फंक्शंस, किन फंक्शंस को हम कहते हैं कि वो कॉन्टिन्यूअस है, किन फंक्शंस को हम कहते हैं कि वो डिसकॉन्टिन्यूअस है, इसके बारे में आज अपन बात करने वाले हैं। So let's start with continuity. So continuity at a point का मतलब क्या होता है ये समझते हैं। So continuity at a point means a function is said to be continuous at a point x is equals to a if limit fx tending to a, fx is equals to fa। मतलब अगर वहां पे लिमिट एग्जिस्ट कर रही है, लिमिट एग्जिस्ट, सो एक फंक्शन एक पर्टिकुलर पॉइंट पे कॉन्टिन्यूअस तब कहलाया जाता है जब उस पर्टिकुलर पॉइंट पे लिमिट एग्जिस्ट कर रही हो। लिमिट एग्जिस्ट कर रही हो का मतलब क्या है? लिमिट एग्जिस्ट कर रही हो का मतलब है LHL should be equal to RHL should be equal to value of the function at that particular point. तो LHL RHL होता क्या है, कॉन्टिन्यूअस फंक्शन होता क्या है, इसके बारे में मैं आपको थोड़ा सा बताता हूं। सो कॉन्टिन्यूअस फंक्शन क्या होता है? सो, एक ऐसा फंक्शन जिसको ड्रॉ करने में हमको पेन ना उठाना पड़े, एक इस तरीके का कोई फंक्शन जिसको ड्रॉ करने में हमको पेन उठाना नहीं पड़ रहा है। जैसे एक ये फंक्शन देखिए <clears throat> which is a signum function, ये एक सिग्नम फंक्शन है। This is plus one, this is minus one. अब इस फंक्शन को अगर अपन डिफाइन करते हैं तो कुछ इस तरीके से इसका ग्राफ बनता है। ये ऐसे पेन उठाया, यहाँ पे फिर से पेन उठाया और इस तरीके से। अब ये जो फंक्शन को हमने ड्रॉ किया ग्राफिकली, तो यहाँ पे हमको क्या पता चला, यहाँ पे हमको पता चला कि when we are making the graph of this function there is a break.
बीच में गैप है, बीच में ब्रेक है, पेन उठाना पड़ रहा है। वेयर एज अगर हम एक और फंक्शन की बात करें, सिंपल सा फंक्शन ले लेते हैं, let's say the function is mod of x. तो मॉड ऑफ एक्स अगर हमको ड्रॉ करना है तो मॉड ऑफ एक्स अगर हमने बनाया तो यहाँ पे देखिए हमने बिना पेन उठाए, देयर इज नो ब्रेक, हमको पेन उठाने की जरूरत नहीं पड़ी। तो कोई भी फंक्शन कॉन्टिन्यूअस है कि नहीं, इसको दो तरीके से चेक किया जाता है, एक ग्राफिकली, एक मैथमेटिकली। ग्राफिकली अगर बात करें तो ग्राफ बनाते समय अगर हमको किसी भी फंक्शन के ग्राफ को बनाते समय पेन ना उठाना पड़े या उस ग्राफ में कहीं पे भी बीच में गैप ना हो, ब्रेक ना हो, ऐसे फंक्शंस को ग्राफिकली देख के हम कह सकते हैं कि ये जो हमारा फंक्शन है ये कैसा फंक्शन है, ये एक कॉन्टिन्यूअस फंक्शन है। एक और एग्जांपल बताता हूँ कॉन्टिन्यूअस फंक्शन का। जैसे कॉन्टिन्यूअस फंक्शन में एक और फंक्शन आ गया आपका, कौन सा फंक्शन बताता हूँ। सो, जैसे साइनोसॉइडल फंक्शन, जो साइन का फंक्शन होता है, अब साइन का जो फंक्शन होता है वो इस तरीके से चलता है, राइट, ऐसे ही पीछे चलता है। सो, ये जो फंक्शन है ये भी कैसा है, ये भी एक कॉन्टिन्यूअस फंक्शन है। Why it is continuous? Because आपको इसके ग्राफ को बनाने में पेन नहीं उठाना पड़ेगा, देयर इज नो ब्रेक, कोई ब्रेक नहीं है, इसलिए ये फंक्शन कैसा है, कॉन्टिन्यूअस फंक्शन है। आई होप ये सबको क्लियर हो गया होगा कि फंक्शन कॉन्टिन्यूअस, हम किसी भी फंक्शन को कॉन्टिन्यूअस कब कहेंगे, तो हम किसी भी फंक्शन को कॉन्टिन्यूअस तब कहेंगे जब उस फंक्शन के ग्राफ में कहीं पे ब्रेक ना हो या उसके ग्राफ को ड्रॉ करने में हमको पेन उठाने की जरूरत ना पड़े, तो हम कहेंगे कि जो हमारा फंक्शन है वो कैसा है, कॉन्टिन्यूअस है। So this is the graphical method. अब अगर हम बात करें मैथमेटिकल मेथड की कि हम मैथमेटिकली कैसे प्रूव कर सकते हैं कि कोई फंक्शन जो है हमारा वो कॉन्टिन्यूअस है कि नहीं है, तो इसको मैथमेटिकली कैसे प्रूव करें। तो देखिए मैथमेटिकली प्रूव करने के लिए, अगर मैथमेटिकली प्रूव करना है, सो मैथमेटिकली प्रूफ करने के लिए हमको तीन चीजें पता लगानी है। क्या-क्या चीजें? पहली चीज is L H L which is known as left hand limit. The other thing is R H L which is known as right hand limit. The third thing is the value of the function at that point, जिस पॉइंट पे हमको CONTINUITY चेक करनी है। तो जब भी आपको CONTINUITY चेक करने के लिए क्वेश्चन में पूछेगा तो वो किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पे पूछेगा कि बताइए इस पर्टिकुलर पॉइंट पे ये फंक्शन कॉन्टिन्यूअस है कि नहीं है, ठीक है। अब ये तीनों वैल्यूज अगर आपस में बराबर आती हैं, if these three values are equal to each other, then in that particular condition हम ये कह सकते हैं कि जो हमारा फंक्शन है वो कैसा, कैसा है, कॉन्टिन्यूअस है। The function is continuous. अब जैसे हमने ये ग्राफ बनाया y is equals to mod x का, अब अगर इस mod x के ग्राफ को या इस मॉड x को चेक करना है क्या ये कॉन्टिन्यूअस है at x is equals to zero. तो कैसे हम चेक करेंगे? मैथमेटिकली। ग्राफ बना के देखा तो, तो समझ में आ गया कि हाँ ग्राफ में भाई हमने बनाया, हमको पेन उठाना नहीं पड़ा, तो that is ये कॉन्टिन्यूअस है। लेकिन मैथमेटिकली अगर इसको चेक करना है तो कैसे चेक करेंगे? तो एल एच एल निकालेंगे। अब एल एच एल का मतलब क्या होता है, लेफ्ट हैंड लिमिट का मतलब क्या होता है, लेफ्ट हैंड लिमिट का मतलब समझते हैं। सो लेफ्ट हैंड लिमिट का मतलब क्या होता है सर? लेफ्ट हैंड लिमिट का मतलब हुआ अगर हमको x is equals to zero पे चेक करना है कि ये फंक्शन कॉन्टिन्यूअस है कि नहीं है, यहाँ पे जीरो पे अगर चेक करना है कि ये फंक्शन कॉन्टिन्यूअस है कि नहीं है, तो हम क्या करेंगे, इस जीरो की तरफ बढ़ेंगे फंक्शन के along from the left hand side. अब जीरो की तरफ हम दो तरफ, तरफ से बढ़ सकते हैं, लेफ्ट हैंड से और टुवर्ड्स राइट हैंड से। तो अगर हम जीरो की तरफ अप्रोच करें, if we are approaching towards zero from the left hand side, then this is known as left hand limit. Whereas if we approach towards zero from right hand side, then we say that that is RHL, which is right hand limit. So let's find out left hand limit first. तो अगर लेफ्ट हैंड लिमिट निकाले तो मॉड्यूलस फंक्शन जो है y is equals to mod x, इस फंक्शन को हम इस तरीके से भी डिफाइन कर सकते हैं। कैसे डिफाइन कर सकते हैं? हम डिफाइन कर सकते हैं इसकी वैल्यू माइनस एक्स के बराबर होगी when x is less than zero and इसकी वैल्यू प्लस एक्स के बराबर होगी when x is greater than equal to zero. तो आपको पता है मॉड्यूलस फंक्शन दो वैल्यूज आती है मॉड्यूलस फंक्शन में। अगर अंदर नेगेटिव नंबर आ रहा है तो ये इस नेगेटिव के आगे एक और नेगेटिव साइन लगा देता है, as a result negative negative positive हो जाता है। और अगर अंदर नंबर पॉजिटिव आ रहा है तो ये इसको as it is let go कर देता है, तो पॉजिटिव नंबर आ जाता है। ठीक, अब लेफ्ट हैंड लिमिट अगर हम निकालें तो लेफ्ट हैंड लिमिट का मतलब हो गया limit x tending to zero minus f x. अब ये जीरो माइनस एफ एक्स इस तरीके से, ये जो फर्स्ट स्टेप है ये इस तरीके से लिखा जाता है। जीरो माइनस का मतलब हुआ we are approaching towards zero from the left hand side, तो हम लेफ्ट हैंड साइड से जीरो की तरफ अप्रोच कर रहे हैं, बढ़ रहे हैं। ठीक, अच्छा, तो जब zero minus f x, zero minus है मतलब जब value of the function is less than zero, तो लेस देन जीरो पे value of the function f x की वैल्यू कितनी है, एफ एक्स की वैल्यू है माइनस एक्स के बराबर। So this can be written as limit x tending to zero minus x. अब x की जगह अगर जीरो लिमिट रख रहे हैं यहाँ पे, तो x की जगह जीरो रखने पे क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा जीरो के बराबर। तो देखो यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट लगता है लिमिट्स का, जो क्लास इलेवेंथ में आपने पढ़ा था। तो अगर लिमिट्स आपका क्लास इलेवेंथ का कॉन्सेप्ट काफी क्लियर है तो आपको ये बहुत ही ईजी लगेगा। अगर नहीं क्लियर है तो कोई टेंशन वाली बात नहीं, मैं वो भी आपको क्लियर करता चलूंगा।
ठीक। सो आई होप यहाँ तक आपको क्लियर है ये वाली चीज, एल एच एल निकालना आपको क्लियर है। बताइए क्या ये सबको क्लियर है? यहाँ आगे बढ़ते हैं, let's move to the next question, मतलब इसी पार्ट पे आते हैं। तो लेफ्ट हैंड लिमिट की अगर बात करें, limit x tending to zero, x tending to zero यहाँ पे रखेंगे तो ये जीरो के बराबर आ गया, तो आ गई आपकी left hand limit. Now let's talk about R H L which is your right hand limit. अब राइट हैंड लिमिट का मतलब होता है we are moving approaching towards zero from the right hand side. Now if we are approaching towards zero from the right hand side, मतलब जीरो प्लस जीरो से थोड़ी सी बड़ी value. So when the value of x is greater than zero, the value of the function is, so this is limit x tending to zero, the value of the function is x. ये x के बराबर है, x की जगह जीरो रखेंगे तो क्या आ गया, ये आ गया जीरो के बराबर। सो एल एच एल भी जीरो के बराबर, आर एच एल भी जीरो के बराबर। जब L H L R H L की वैल्यूज आपस में इक्वल हो जाती है ना, तो हम यहाँ पे कहते हैं कि लिमिट एग्जिस्ट कर रही है, लिमिट एग्जिस्ट्स। तो लिमिट एग्जिस्ट कर रही है कि नहीं कर रही, ये सिर्फ L H L R H L से पता चल जाता है। लेकिन फंक्शन कॉन्टिन्यूअस है कि नहीं ये कैसे चेक होता है, तो इसके लिए हम वैल्यू निकालेंगे एफ एक्स की value, value of f x at x is equals to zero. So basically हमको एफ ऑफ जीरो की वैल्यू निकालनी है। तो जब x की वैल्यू जीरो के बराबर है, जब x की वैल्यू जीरो के बराबर है तो y की वैल्यू कितनी आएगी, तो y की वैल्यू भी जीरो के बराबर आ जाएगी, क्योंकि when x is greater than equal to zero इसकी जो वैल्यू आ रही है वो क्या आ रही है, x आ रही है पॉजिटिव x, ठीक है। तो इक्वल टू जीरो या ग्रेटर देन जीरो पे x आएगी और इक्वल टू जीरो पे हम डायरेक्टली यहाँ पे जीरो भी लिख सकते हैं। भाई जब x की वैल्यू जीरो तो y की वैल्यू जीरो, क्यों? क्योंकि अगर आप ग्राफ से भी देखो तो आपको यही दिखाई दे रहा है कि जब x की वैल्यू जीरो तो y की भी वैल्यू जीरो, ठीक है। तो ये तीनों वैल्यूज इक्वल आ गई, क्या L H L is equals to R H L is equals to value of the function at zero which is all equal to zero. तो ये तीनों की तीनों सारी वैल्यू जीरो के बराबर आ गई। So from here we can directly say that the function, जो ये फंक्शन है, ये फंक्शन कैसा हो गया, ये फंक्शन कॉन्टिन्यूअस हो गया at x is equals to zero. So जब भी कॉन्टिन्यूअस चेक करना होता है हम इसी तरीके से चेक करते हैं, एल एच एल निकालते हैं, आर एच एल निकालते हैं, वैल्यू ऑफ द फंक्शन निकालते हैं एट दैट पर्टिकुलर पॉइंट। अगर ये तीनों वैल्यूज आपस में जीरो के बराबर हैं तो हमारा फंक्शन डेफिनेटली कॉन्टिन्यूअस है। I hope this is clear to each and every one of you. आगे बढ़ते हैं तो कॉन्टिन्यूअस फंक्शन के कुछ ग्राफ दिए हैं आपको, जैसे ये साइन का जो ग्राफ है ये कॉन्टिन्यूअस है, ठीक। ये वाला जो ग्राफ है f x is equals to x, ये भी कॉन्टिन्यूअस है। ये जो है f x is equals to one by x, ये कॉन्टिन्यूअस नहीं है क्योंकि यहाँ पे हमको पेन उठाना पड़ रहा है। ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन का जो ये ग्राफ है जी I F का, ये भी कॉन्टिन्यूअस नहीं है क्योंकि यहाँ पे भी हमको पेन उठाना पड़ेगा। So these two are discontinuous whereas these two are continuous. तो कॉन्टिन्यूअस और डिसकॉन्टिन्यूअस के ग्राफ इस तरीके से हैं, राइट।
CONTINUITY IN CLOSED INTERVAL, तो CONTINUITY IN CLOSED INTERVAL के बारे में हम क्या कहते हैं? क्लोज्ड इंटरवल मतलब अगर हमको फंक्शन दिया है ए से बी के बीच में डिफाइंड है, जहां पे ए जो है यहां से स्टार्ट हो रहा है और बी तक जा रहा है, ठीक। तो हम इस फंक्शन को कॉन्टिन्यूअस कब कहेंगे? इस फंक्शन को कॉन्टिन्यूअस तब कहेंगे जब ये ओपन इंटरवल में कॉन्टिन्यूअस है, मतलब ए से बी के बीच में कॉन्टिन्यूअस है, एक्सक्लूडिंग ए एंड बी। तो अगर ये ओपन इंटरवल ए से बी के बीच में कॉन्टिन्यूअस है, पहली कंडीशन ये होनी चाहिए। दूसरी कंडीशन क्या है? दूसरी कंडीशन ये है कि ए पे, ए पे ये राइट कॉन्टिन्यूअस है। राइट कॉन्टिन्यूअस है मतलब लेट्स से अगर हमारा फंक्शन दिया है कुछ इस तरीके से, let's say this is A and let's say this is B. So when we are approaching towards A from the right hand side, जब हम A की तरफ अप्रोच कर रहे हैं from the right hand side, तो right hand side से जब A की तरफ अप्रोच कर रहे हैं तो यानी A पे कैसा है? राइट कॉन्टिन्यूअस है। और जब हम B की तरफ अप्रोच कर रहे हैं from the left hand side, तो B पे ये कैसा हो? लेफ्ट कॉन्टिन्यूअस हो। तो हम कहते हैं कि जो हमारा फंक्शन है वो कॉन्टिन्यूअस है in the closed interval a comma b. तो क्लोज्ड इंटरवल में वो कब कॉन्टिन्यूअस होगा? जब ए के ए से बी के बीच में हर पॉइंट पे कॉन्टिन्यूअस है, ए पे राइट कॉन्टिन्यूअस है और बी पे लेफ्ट कॉन्टिन्यूअस है। If these three conditions are true then the function is continuous in the closed interval a comma b. A से बी के बीच में वो क्लोज्ड इंटरवल में कॉन्टिन्यूअस है, ठीक। अब डिसकंटिन्यूटी के रीजंस क्या है? Now this is very important, ये आपको आना चाहिए। अगर ये आपको आ जाएगा तो आपको सारा का सारा CONTINUITY, Differentiability सब समझ में आ जाएगा। तो REASONS OF DISCONTINUITY, कोई भी फंक्शन डिसकंटिन्यूअस कब होता है, उसके क्या रीजन है? तो जो पहला रीजन है वो ये है कि limit does not exist, limit ही एग्जिस्ट नहीं करती। अब लिमिट एग्जिस्ट नहीं करती का मतलब क्या है? LHL is not equal to RHL at x is equals to a. तो अगर एक पर्टिकुलर पॉइंट पे let's say x is equals to a पे फंक्शन कॉन्टिन्यूअस नहीं है, डिसकंटिन्यूअस है, तो उस पर्टिकुलर पॉइंट ए पे फंक्शन डिसकंटिन्यूअस तीन रीजंस की वजह से हो सकता है। पहला रीजन कि लिमिट एग्जिस्ट नहीं कर रही, that means LHL RHL के बराबर नहीं है, इसलिए फंक्शन डिसकंटिन्यूअस है। तो अगर LHL RHL के बराबर नहीं है तो लेट्स से यहाँ पे अगर हम बात करें इस पर्टिकुलर फंक्शन की, तो ये पर्टिकुलर फंक्शन अगर हम वन की तरफ अप्रोच कर रहे हैं, अगर x is equals to one पे चेक करें, तो अगर हम लेफ्ट हैंड साइड से वन की तरफ बढ़े तो जो हमको y की वैल्यू मिलेगी वो मिलेगी समथिंग अराउंड लेट्स से 0.8, ठीक। और अगर हम इसी फंक्शन में वन की तरफ अप्रोच करें from the right hand side, right side से वन की तरफ आ रहे हैं, तो यहाँ पे जो हमको x की y की वैल्यू मिल रही है वो मिल रही है लेट्स से 2.4। तो यहाँ पे LHL is not equal to RHL। तो अगर LHL RHL आपस में इक्वल नहीं है तो हम कहते हैं limit does not exist, and when limit does not exist the function is not continuous at that particular point. तो x is equals to a पे फंक्शन कॉन्टिन्यूअस नहीं होगा अगर लिमिट एग्जिस्ट ना करे, पहली कंडीशन।
दूसरी कंडीशन क्या है? दूसरी कंडीशन ये है कि f x is not defined at that particular point. Limit तो एग्जिस्ट करती है, मतलब एल एच एल तो आर एच एल के बराबर है, लेकिन फंक्शन उस पर्टिकुलर पॉइंट पे डिफाइंड ही नहीं है, उस पर्टिकुलर पॉइंट पे डिफाइंड ही नहीं है। मतलब उस पर्टिकुलर पॉइंट पे या तो वो अंडर रूट में नेगेटिव वैल्यू दे रहा है, या उस पर्टिकुलर पॉइंट पे जो फंक्शन की वैल्यू आ रही है वो समथिंग अपॉन जीरो के फॉर्म में आ रही है। समझ में आया? L H L R H L exist कर रहा है, left hand limit right hand limit बराबर है, लेकिन उस पर्टिकुलर पॉइंट पे फंक्शन डिफाइंड ही नहीं है, तो फंक्शन को हम क्या कहेंगे? डिसकॉन्टिन्यूअस। जैसे मैं आपसे बताता हूं, जो हमारा tan वाला फंक्शन होता है y is equals to tan x, अब ये फंक्शन डिसकॉन्टिन्यूअस होता है at odd multiples of pi by two. Odd multiples of pi by two पे ये डिसकॉन्टिन्यूअस होता है। क्यों डिसकॉन्टिन्यूअस होता है? क्योंकि tan 90 डिग्री की जो वैल्यू होती है वो क्या होती है सर? नॉट डिफाइंड होती है। सो, चाहे tan 90 की वैल्यू निकाल लो, 270 की वैल्यू निकाल लो, odd multiples of pi by two पे जब भी हम tan की वैल्यू निकालेंगे वो उस पर्टिकुलर पॉइंट पे डिफाइंड ही नहीं है। इसलिए अगर हम चेक करें कि tan कहां कहां कॉन्टिन्यूअस है, तो tan हर जगह कॉन्टिन्यूअस होता है except odd multiples of pi by two. So pi by two के ऑड मल्टीपल्स पे tan कॉन्टिन्यूअस नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि यहां पे जो tan है वो डिफाइंड ही नहीं है, उसकी जो वैल्यू आ रही है that is not defined. As a result ये फंक्शन कॉन्टिन्यूअस नहीं है। तो डिसकॉन्टिन्यूटी की सेकंड कंडीशन ये है कि एलएचएल तो आरएचएल के बराबर है, लेकिन function is not defined at that particular point. ठीक, तीसरा तीसरा क्या है? तीसरा है एलएचएल आरएचएल के बराबर है, फंक्शन डिफाइंड भी है उस पर्टिकुलर पॉइंट पे, लेकिन किंतु परंतु एलएचएल आरएचएल के बराबर है, फंक्शन उस पर्टिकुलर पॉइंट पे डिफाइंड भी है, लेकिन ये तीनों आपस में इक्वल नहीं है। समझ में आ गया? तीन कंडीशंस है। पहली कंडीशन लिमिट एग्जिस्ट नहीं करती, दूसरी कंडीशन लिमिट एग्जिस्ट करती है पर फंक्शन उस पर्टिकुलर पॉइंट पे डिफाइंड नहीं है, तीसरी कंडीशन लिमिट एग्जिस्ट करती है, फंक्शन उस पर्टिकुलर पॉइंट पे डिफाइंड भी है, लेकिन तीनों आपस में बराबर नहीं है। क्या ये सबको क्लियर है? यस और नो? तो एलएचएल और आरएचएल पहला कंडीशन है कि कॉन्टिन्यूअस कब नहीं होता। अब कॉन्टिन्यूअस का मतलब समझना इस तरीके से कि कॉन्टिन्यूअस का मतलब है कि दो लोगों में दो, एक बंदा एक बंदी, दो पेयर हैं, ठीक, एक आप हैं एक आपकी मैडम है, या एक आप हैं एक आपके सर हैं, ठीक। आप लोगों की डिसकॉन्टिन्यूटी कब होगी, आप लोगों का रिलेशनशिप कब खत्म हो जाएगा, या आप लोगों की शादी कब नहीं हो पाएगी, उसके तीन कंडीशंस हैं। क्या तीन कंडीशंस है कि आपकी शादी नहीं हो पाएगी? पहली कंडीशन है कि लड़का एलएचएल लड़का और लड़की आरएचएल ये दोनों एक दूसरे से प्यार ही नहीं करते हैं। तो अगर आप दोनों अगर एक दूसरे से प्यार नहीं करते हैं तो पहली कंडीशन में आपकी शादी नहीं होगी। बिल्कुल सही बात है, अगर लड़का लड़की से प्यार नहीं करता, लड़की लड़के से प्यार नहीं करती, तो शादी नहीं होगी। ठीक, दूसरी कंडीशन क्या है? दूसरी कंडीशन ये है कि लड़का लड़की से प्यार करता है, L H L R H L के बराबर है, लेकिन आपके पेरेंट्स नॉट डिफाइंड है। नॉट डिफाइंड मतलब वो रेडी नहीं है शादी के लिए, तो भी आपकी शादी नहीं होगी। बोलिए हाँ, क्योंकि लड़का तो लड़के से प्यार करता है, लड़की लड़के से प्यार करती है, लेकिन मम्मी पापा राजी नहीं है, मम्मी पापा कह रहे हैं नहीं शादी नहीं होगी, तो नहीं होगी शादी भाई। दूसरी कंडीशन, तो दूसरी कंडीशन ये है कि L H L R H L के बराबर है, लड़का लड़की से प्यार करता है, लेकिन फंक्शन डिफाइंड नहीं है, मम्मी पापा रेडी नहीं है शादी कराने के लिए। तीसरी कंडीशन क्या है? लड़का लड़के से प्यार करता है, लड़की लड़के से प्यार करती है और मम्मी पापा रेडी भी है शादी कराने के लिए, function is defined at that particular point, लेकिन तीनों लोगों की सहमति आपस में मैच नहीं हो रही, तीनों एक ही पॉइंट पे एक ही पेज पे नहीं है। L H L is equals to R H L, R H L is equals to L H L, लड़का लड़की से प्यार कर रहा है, लड़की लड़के से प्यार कर रही है, मम्मी पापा राजी हैं, लेकिन बीच में आ गया काजी है। सो काजी जो है वो इन तीनों को बराबर नहीं होने देना, तीनों की जो मेंटालिटी है वो आपस में मैच नहीं हो रही है, एज अ रिजल्ट शादी नहीं हो सकती, तो डिसकॉन्टिन्यूअस है। बस ये तीन तरीके से आपने अगर चीजें याद कर ली, अपने दिमाग में बैठा लिया, तो आप अपने बच्चों को भी इस तरीके से बता देंगे, रिक्शे वाले को भी ऐसे समझा दोगे, उसको भी समझ में आ जाएगा भाई फंक्शन जो है वो डिसकॉन्टिन्यूअस तीन कंडीशन में होता है, पहली, दूसरी, तीसरी। ठीक, so I hope this is relatable and understandable, आपको समझ में आ गया होगा, आई होप ये आपको क्लियर हो गया होगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं। So points to remember, now this is very important, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कौन कौन से पॉइंट्स हैं यहाँ पे देखिए। तो पहला पॉइंट है कि जितने भी पॉलिनोमियल फंक्शंस होते हैं वो हर जगह कॉन्टिन्यूअस होते हैं। दूसरा पॉइंट है जो साइन है, कॉस है, मॉड है, ये सारे के सारे कॉन्टिन्यूअस होते हैं हर जगह। टैन जो होता है वो हर जगह कॉन्टिन्यूअस होता है except odd multiples of pi by two, जैसा कि अभी आपको बताया था, odd multiples pi by two पे फंक्शन डिफाइंड नहीं होता, इसलिए ये कॉन्टिन्यूअस नहीं होता। लॉग एक्स जो है वो कॉन्टिन्यूअस होता है जीरो से लेके इन्फिनिटी के लिए, क्योंकि लॉग के अंदर कभी भी नेगेटिव वैल्यू नहीं आती, और लॉग ऑफ जीरो जो होता है वो नॉट डिफाइंड होता है, इसलिए जीरो यहाँ इंक्लूडेड नहीं है, इसलिए ओपन ब्रैकेट आया है, और यहाँ पे भी इन्फिनिटी पे ओपन ब्रैकेट आया है। तो लॉग जो है जीरो से लेके इन्फिनिटी ओपन ब्रैकेट्स में हमेशा कॉन्टिन्यूअस होता है, उसके अन-, उसके बाहर out of this range continuous नहीं होता है। सो अगर आपने ये याद कर लिया तो आपके लिए ये काफी अच्छा हो जाए। उसके बाद algebra of continuous function, now this is also important. Algebra of continuous function क्या कहता है? Algebra of continuous function, so algebra of continuous function ये कहता है कि अगर दो फंक्शंस आपस में कॉन्टिन्यूअस हैं, सो लेट्स से एक फंक्शन है एफ एक्स एंड एक फंक्शन है जी एक्स। ये दो फंक्शंस हैं f x and g x. ये दोनों फंक्शंस आपस में कॉन्टिन्यूअस ऑपरेशन के बाद कब होंगे? सो, अगर एफ एक्स भी कॉन्टिन्यूअस है, जी एक्स भी कॉन्टिन्यूअस है, देन इनका सम भी कॉन्टिन्यूअस होगा, इनका डिफरेंस भी कॉन्टिन्यूअस होगा, इनका प्रोडक्ट भी कॉन्टिन्यूअस होगा और इनका डिवीजन भी कॉन्टिन्यूअस होगा। बस डिवीजन में एक कंडीशन ये है कि f x upon g x continuous होगा अगर g x is not equal to zero. ये जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर ये जीरो के बराबर हो जाएगा तो इस पर्टिकुलर पॉइंट पे क्या हो जाएगा, जो फंक्शन है यहाँ पे डिफाइंड ही नहीं रहेगा। सो बस ये कंडीशन नहीं होनी चाहिए, बाकी कोई भी कंडीशन अगर होती है तो सब कुछ सही है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। सो अगर दो फंक्शन कॉन्टिन्यूअस हैं तो उनके बच्चे भी कॉन्टिन्यूअस होंगे। अब बच्चे मतलब उनका सम, उनका प्रोडक्ट, उनका डिफरेंस, उनका डिवीजन करो तो भी वो हमेशा कैसे होंगे, कॉन्टिन्यूअस होंगे। अगर दो फंक्शन कॉन्टिन्यूअस है तो composition of two functions is also continuous. मतलब चाहे एफ ऑफ जी निकाल लो या जी ऑफ एफ निकाल लो, ये भी क्या हो जाएगा, ये भी कॉन्टिन्यूअस हो जाएगा। सो अगर एफ और जी दोनों कॉन्टिन्यूअस है तो उनका जो कॉम्पोजिशन से फंक्शन बन रहा है वो भी कॉन्टिन्यूअस होगा। For example mod x continuous function है, साइन एक्स कॉन्टिन्यूअस फंक्शन है। सो मॉड एक्स को अगर हमने बोला एफ एक्स, साइन एक्स को हमने बोला जी एक्स, तो ये जो फंक्शन आएगा mod x plus minus sine x, ये कॉन्टिन्यूअस होगा। Mod x into sine x, ये भी कॉन्टिन्यूअस होगा। Mod x upon sine x, ये भी कॉन्टिन्यूअस होगा, but x is equals to zero नहीं होना चाहिए। तो हर पॉइंट पे कंटिन्यूअस होगा एक्सेप्ट एन पाई पे। एन पाई पे कॉन्टिन्यूअस नहीं होगा, बाकी हर पॉइंट पे कॉन्टिन्यूअस होगा। क्यों? क्योंकि साइन एन पाई पे वैल्यू जीरो देता है, तो जहां जहां साइन की वैल्यू जीरो है बस वहां पे कॉन्टिन्यूअस नहीं होगा, बाकी हर पॉइंट पे कॉन्टिन्यूअस होगा। फिर मॉड ऑफ साइन एक्स, ये भी कॉन्टिन्यूअस होगा, डेफिनेटली ये कॉन्टिन्यूअस होगा। क्यों कॉन्टिन्यूअस होगा? क्योंकि अगर कॉम्पोजिशन ऑफ फंक्शन किया जाए और दोनों फंक्शन कॉन्टिन्यूअस हैं, मॉड भी कॉन्टिन्यूअस साइन भी कॉन्टिन्यूअस, तो mod of sine x is definitely continuous. तो ये भी कैसा होगा, कॉन्टिन्यूअस होगा। So I hope this is clear to each and every one of you. ठीक है, क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। चलिए अब आ जाते हैं क्वेश्चन पे। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है भाई यहाँ पे? सो पहला क्वेश्चन कह रहा है कि बताइए क्या ये फंक्शन यहाँ पे दिया हुआ फंक्शन कॉन्टिन्यूअस है कि नहीं है। तो बताना है फंक्शन कॉन्टिन्यूअस है कि नहीं है। सो फंक्शन दिया है कुछ इस तरीके से, f x is equals to x square minus four upon x minus two for x not equal to two and four for x equals to two. बताना है ये फंक्शन कॉन्टिन्यूअस है कि नहीं है। तो यहाँ पे देखिए आप बेझिझक बिल्कुल धड़ल्ले से एल हॉपिटल रूल लगा सकते हैं अगर आप चाहें तो। सो एल हॉपिटल रूल लगाने में आपको पूरे नंबर मिलेंगे। इस बार की जो बोर्ड की चेकिंग हुई थी उसमें भी जिन बच्चों ने एल हॉपिटल रूल लगाया है उनको भी मार्क्स मिले हैं, जिन्होंने नहीं भी लगाया है उनको भी मार्क्स मिले हैं। So although L'Hopital rule is out of syllabus as per the chapter, पूरे का पूरा चैप्टर बाहर है, लेकिन जहां जहां एल हॉस्पिटल रूल अप्लाई हो रहा है वहां पे आप अप्लाई कर सकते हो, नंबर आपको मिलेंगे बोर्ड एग्जामिनेशन में। सो एल हॉपिटल रूल कहता क्या है? एल हॉपिटल रूल कहता है कि कभी भी हमारा फंक्शन जीरो बाई जीरो फॉर्म में आ जाए या इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी फॉर्म में आ जाए, आप क्या करिए, न्यूमरेटर को अलग डिफरेंशिएट कीजिए एंड डिनोमिनेटर को अलग डिफरेंशिएट कीजिए और तब तक डिफरेंशिएट करते चले जाइए जब तक कि ये फॉर्म एलिमिनेट ना हो जाए, जीरो बाई जीरो एलिमिनेट ना हो जाए या इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी ना एलिमिनेट हो जाए, तब तक आप उसको डिफरेंशिएट करते रहिए। ठीक, तो एल हॉपिटल रूल आप आंख बंद करके लगा सकते हैं and using this rule it will become very easy to solve the questions, बहुत ईजी हो जाएगा क्वेश्चन सॉल्व करने में। अब कैसे लगाना है एल हॉपिटल रूल देख लेते हैं। सो लेट्स से यहाँ पे अगर अपन x टेंडिंग टू जीरो रखें, हमको कहाँ पे चेक करना है, हमको चेक करना है at x is equal to two. तो अगर यहाँ पे x is equal to two पे चेक करें, so limit x tending to two x square minus four upon x minus two. अब x टेंडिंग टू टू रखेंगे, अगर x की वैल्यू टू के बराबर रखेंगे तो टू का स्क्वायर फोर माइनस फोर ये किसके बराबर आ जाएगा, ये जीरो बाई जीरो फॉर्म आ रहा है। सो जब भी आपके पास जीरो बाई जीरो फॉर्म आए आप क्या कर सकते हैं, एल हॉपिटल रूल लगा सकते हैं। <clears throat> अब क्योंकि मैंने आपको डिफरेंशिएशन पहले पढ़ा दिया है तो अब आप यहाँ पे आराम से एल हॉपिटल रूल लगाएंगे। तो एल हॉपिटल रूल क्या कहता है, एल हॉपिटल रूल कहता है न्यूमरेटर को अलग ठोको, डिनोमिनेटर को अलग ठोको, न्यूमरेटर को अलग डिफरेंशिएट करो, डिनोमिनेटर को अलग। एक्स स्क्वायर माइनस फोर का डिफरेंशिएशन हो जाएगा टू एक्स, एक्स माइनस टू का डिफरेंशिएशन हो जाएगा वन। अब यहाँ पे एक्स की वैल्यू टू रख के देखो, तो जब यहाँ पे एक्स की वैल्यू टू रखोगे तो टू टू जार कितना आ गया, फोर आ गया। तो यहाँ पे जो लिमिट आ रही है वो फोर के बराबर आ रही है। अच्छा, अब अगर अपन चेक कर ले value of the function at x is equal to two, तो value of the function at x is equal to two किसके बराबर दिया है, ये ऑलरेडी फोर के बराबर दिया है। तो क्योंकि लिमिट की वैल्यू और फंक्शन की value at x is equal to two दोनों इक्वल आ गई, तो ये फंक्शन कैसा हो गया, ये फंक्शन हो गया कॉन्टिन्यूअस। अब कुछ बच्चों के मन में ये सवाल आएगा, जो ये पहली बार पढ़ रहे होंगे उनके मन में ये सवाल जरूर आएगा कि सर आपने L H L R H L अलग अलग क्यों नहीं निकाला, आपने एक साथ ही क्यों निकाल दिया। नाउ इसका आंसर है एक, क्या आंसर है इसका देखिएगा, समझिएगा, सिर्फ अगर समझ गए तो कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। अब चाहे तुम एल एच एल निकालो, चाहे तुम यहां से आर एच एल निकालो, मतलब if you are moving towards x, if you are approaching x is equals to 2, either from left hand side or from right hand side, the value of the function remains the same. तो चाहे 2 माइनस रखो, x is not equal to 2 का मतलब क्या है, जब x की वैल्यू 2 के बराबर नहीं है तो फंक्शन इसके बराबर है। अब 2 के बराबर नहीं है मतलब जब 2 से कम है तो भी आउटपुट यही है, 2 से ज्यादा है तो भी आउटपुट यही है। समझ में आया? तो चाहे एल एच एल निकालो चाहे आर एच एल निकालो, the function will remain the same As a result the function, the value of the limit will always remain the same, which is equals to 4, and the value of the function at x is equals to 2 is equals to 4. तो x is equals to 2 पे function की वैल्यू 4 आ गई, तो ये फंक्शन कैसा हो गया, कॉन्टिन्यूअस फंक्शन हो गया। I hope this is clear to each and every one of you. अब हमको बताना है ये फंक्शन कहाँ कहाँ पे डिसकॉन्टिन्यूअस है या कहाँ कहाँ पे कॉन्टिन्यूअस नहीं है, एक ही बात है, राइट। तो कह रहा है examine the following functions for continuity, बताना है कहाँ कहाँ पे कॉन्टिन्यूअस है। अब अगर आप यहाँ पे इस फंक्शन को देखिए तो दिया है when x is greater than equal to 0 and less than equal to 1, the value of the function is x square by 2, and when x is greater than 1 the value of the function is this. मतलब ये जो फंक्शन है ये अपनी वैल्यू कहाँ पे चेंज कर रहा है, ये देखिए ये कहाँ पे बदल रहा है, अपना रंग कहाँ बदल रहा है, ठीक तुम्हारी वाली की तरह ये अपना रंग कहाँ बदल रहा है, जैसे तुम्हारी वाली बदल गई वैसे ही ये भी बदल रहा है। कहाँ बदल रहा है? सो ये बदल रहा है at x is equals to 1 पे। So the function is changing its value at x is equals to 1. So that means we have to check whether at x is equals to 1 LHL is equals to RHL is equals to f of 1. तो हमको CONTINUITY के लिए सबसे पहले चेक करना है LHL at x is equals to 1. So let's check LHL at x uh, is equals to 1. तो ये हो जाएगा limit x tending to 1 minus fx. 1 minus fx मतलब the value of x is less than 1. Now understand, when the value of x is less than 1, the value of the function is fx की वैल्यू कितनी है, x square by 2. So that means limit x tending to 1, fx की वैल्यू कितनी है, x square by 2. So यहाँ पे x की जगह 1 रखेंगे तो 1 का स्क्वायर बाय 2 कितना आ गया, ये आ गया 1 के बराबर। So that means LHL at x is equals to 1 is half. Now let's find out RHL. Again at the same point at x is equals to 1. So this will be equal to what? This will be equal to limit x tending to 1 plus fx. Now 1 plus fx का मतलब है x की वैल्यू 1 से ग्रेटर है, ज्यादा है। सो जब x की वैल्यू 1 से ग्रेटर है तो आउटपुट क्या आ रहा है, आउटपुट आ रहा है ये, यहां रख लेते हैं। तो ये हो गया limit x tending to 1 2x square minus 3x plus three by two. अब यहाँ पे x की जगह 1 रख के देखते हैं, तो जब x की जगह 1 रखेंगे तो क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा 2 minus three plus three by two. Two minus three कितना हो गया, टू माइनस थ्री हो गया minus one, three by two minus one कितना हो गया, सो ये आ जाएगा वन बाई टू के बराबर। सो एल एच एल आया वन बाई टू के बराबर, आर एच एल भी आ गया वन बाई टू के बराबर। बल्ले बल्ले, दैट मीन्स लिमिट एग्जिस्ट कर रही है, लड़का लड़की को प्यार करता है, लड़की लड़के को प्यार करती है, राइट। ये दोनों आपस में बराबर आ गए। अब पता करते हैं कि इनके पेरेंट्स का क्या कहना है, मतलब function at x is equals to one इसकी वैल्यू किसके बराबर है। तो जब दिया है x is equals to 1 तो the value of the function is x square by 2। So at x equal to 1 value of the function is x square by 2। अब x की जगह अगर 1 रखेंगे तो क्या हो जाएगा, 1 का square by 2 that is equals to half. So इसका मतलब है value of the function at x is equals to 1 is half. So यहां से हमको क्या पता चला, यहां से हमको पता चला कि L H L, R H L, value of the function, ये सब के सब इक्वल हैं आपस में और इनकी वैल्यू किसके बराबर है, इनकी वैल्यू हाफ के बराबर है। सो यस, मम्मी पापा भी राजी, बच्चा भी राजी, दोनों मियाँ बीवी भी राजी, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये फंक्शन कैसा हो गया? ये फंक्शन हो गया कॉन्टीन्यूअस। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया। क्या कह रहा है नेक्स्ट क्वेश्चन? नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है examine the following functions for continuity at x is equals to zero. So x is equals to zero पे CONTINUITY चेक करनी है। अब इस तरीके का भी फंक्शन आ सकता है मॉड्यूलस वाला। अब मॉड्यूलस वाले फंक्शन में बहुत सारे बच्चों को दिक्कत होती है, पर घबराने की दिक्कत लेने की कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। कैसे इसको सॉल्व करेंगे देखिए। तो x is equals to zero पे मॉड वाला फंक्शन कैसे चेक करेंगे, तो इसको हम इस पर्टिकुलर फंक्शन को ना तीन पार्ट्स में ब्रेक कर सकते हैं। कैसे ब्रेक कर सकते हैं? या तो x लेस देन जीरो होगा, या x ग्रेटर देन जीरो होगा, या x जीरो के बराबर होगा। तो ये तीन कंडीशंस यहाँ से बन सकती हैं इस पर्टिकुलर फंक्शन के लिए। Now when x is less than zero, जब मॉड्यूलस जीरो से कम है, तो ये जो x है ये क्या करेगा, अपने आगे एक और नेगेटिव साइन लगा देगा। मॉड्यूलस में अगर नेगेटिव नंबर जाता है, लेस देन जीरो जाएगा, तो उसके आगे एक और नेगेटिव साइन लगा देगा। क्यों? ताकि वो नेगेटिव नेगेटिव होके पॉजिटिव हो जाए। Whereas when x is greater than zero, जब x greater than zero होगा तो आउटपुट आपका डायरेक्ट x आएगा, और जब x की वैल्यू जीरो रखोगे तो यहाँ पे ये two x two into zero zero minus zero, तो ये जीरो आ जाएगा। ठीक, इसको अगर थोड़ा सा और सॉल्व करके लिखें, so this can be further written as two x plus x, that is three x for x less than zero, and this is 2x minus x which is x for x greater than 0, and this is 0 for x is equals to 0। तो सबसे पहले हमने क्या किया, जो हमारा फंक्शन मॉड्यूलस में दिया था, इस पर्टिकुलर फंक्शन को हमने रिफाइन कर दिया, सिंप्लीफाई कर दिया उस पर्टिकुलर फॉर्म में जिस फॉर्म में हमको चीजें समझ में आती हैं। तो हमने इस तरीके से इस पूरे फंक्शन को रीडिफाइन किया, सिंप्लीफाई किया। नाउ अब अगर हमको चेक करना है continuity at x is equals to zero, so that means हमको चेक करना है एल एच एल, हमको चेक करना है आर एच एल, और हमको चेक करनी है value of the function at x is equals to zero. तो हमको यहाँ पे क्लियरली पहले ही दिख गया कि x is equals to zero पे वैल्यू ऑफ द फंक्शन क्या है, जीरो के बराबर है। सो एफ ऑफ जीरो तो जीरो के बराबर है। अब चेक करते हैं L H L. L H L का मतलब क्या हो गया, एल एच एल का मतलब हो गया limit x approaching towards zero from the left hand side. Left hand side का मतलब हो गया zero minus, zero minus f x. अब जीरो माइनस का मतलब क्या है, जीरो माइनस का मतलब है अगर हम जीरो की तरफ लेफ्ट हैंड साइड से जा रहे हैं तो x की वैल्यू लेस देन जीरो होगी, यानी फंक्शन की वैल्यू कितनी, थ्री एक्स। तो ये हो गया limit x tending to zero, f x की वैल्यू हो गई थ्री एक्स के बराबर। अब x की जगह अगर जीरो रखोगे तो थ्री इंटू जीरो कितना हो जाएगा, जीरो के बराबर हो गया, खत्म। आर एच एल निकालते हैं, सो आर एच एल में हो गया limit x tending to one plus, sorry zero plus f x. So zero की तरफ अप्रोच कर रहे हैं from the right hand side, मतलब वैल्यू जीरो से थोड़ी सी बड़ी है। अगर वैल्यू जीरो से थोड़ी सी बड़ी है तो यहाँ पे क्या आ गया, ये आ गया limit x tending to zero, f x की वैल्यू एक्स के बराबर, और एक्स की जगह अगर जीरो रखोगे तो जीरो आ गया। अब यहाँ पे देखिए एल एच एल भी जीरो, आर एच एल भी zero, value of the function is also zero. तो ये फंक्शन कैसा हो गया, ये फंक्शन हो गया सर कॉन्टीन्यूअस। कैसा हो गया ये function, this function is totally totally cont. अब ये जो क्वेश्चन है ये आपको दिखाई नहीं देगा, इस तरीके के क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं CONTINUITY एंड लिमिट से। सो फंक्शन दिया है f x is equals to a x plus one for x less than equal to three and b x plus three for x greater than three. कह रहा है the function is continuous is continuous is continuous at x is equals to 3। तो अगर ये function x is equals to 3 पे कॉन्टिन्यूअस है तो बताइए a और b की वैल्यू क्या है। Now these types of questions are asked बहुत बेहतरीन तरीके से। हर एग्जाम में इस तरीके का कोई ना कोई क्वेश्चन आपको मिलेगा और पक्का मिलेगा। कैसा क्वेश्चन? जिसमें आपको दो वेरिएबल्स दिए हैं, यानी a और b अननोन दिए हैं, और इन a और b को निकालना है जब हमको पता है कि ये फंक्शन कॉन्टिन्यूअस है at x is equals to 3। Now since we know that the function is continuous, so that means we know that LHL will be equal to RHL will be equal to value of the function at x is equals to 3। ये तीन चीजें हमको पता है क्योंकि फंक्शन हमारा कॉन्टिन्यूअस है, करेक्ट। अच्छा, अगर फंक्शन हमारा कॉन्टिन्यूअस है तो सबसे पहले अपन LHL निकाल लेते हैं। तो LHL यहाँ से क्या आ जाएगा? LHL आ जाएगा limit x tending to 3 minus f x. So 3 minus का मतलब क्या है? Value of x is less than 3। तो अगर x is less than 3 तो आउटपुट क्या है? A x plus 1। तो ये हो गया limit x tending to 3 a x plus 1। अब x की जगह अगर 3 रख दो तो क्या आ जाएगा? ये आ गया 3a plus 1। So this is the value of LHL। Now similarly we can find RHL। अब RHL कैसे निकालेंगे? तो RHL निकाल लेते हैं। ये हो गया limit x tending to 3 plus f x. अब 3 प्लस का मतलब है 3 से greater value. So when x is greater than 3 output क्या है? B x plus 3। सो ये हो गया limit x tending to 3 b x plus 3। अब x की जगह फिर से 3 रख दो तो ये क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा 3b प्लस 3। तो ये LHL आ गया, ये RHL आ गया। अभी निकाल लेते हैं f of 3। So f of 3 का मतलब क्या है? जब x इक्वल टू 3 है तो आउटपुट क्या आएगा? तो जब x इक्वल टू 3 है तो भी आउटपुट आ रहा है आपका three x plus, sorry, three a plus, three a plus one. तो ये आ रहा है थ्री ए प्लस वन के बराबर। हमसे क्या कह रहा है? हमसे कह रहा है find a and b. A और b निकालना है हमको। अब a और b कैसे निकाल सकते हैं? So the relationship between a and b so that the function is continuous. Relationship निकालना है between a and b. So relationship कैसे निकाल सकते हैं? अब हमको पता है LHL will be equal to RHL will be equal to f of 3। इनको आपस में इक्वेट कर देते हैं तो LHL आ गया थ्री ए प्लस वन के बराबर, RHL आ गया थ्री बी प्लस थ्री के बराबर, और ये थ्री ए प्लस वन के बराबर ही है। तो दो बार लिखने का कोई मतलब नहीं है। यहाँ से हमने इन दोनों को इक्वेट किया। अब यहाँ से ए और बी निकाल लो। सो ये हो गया three a minus three b is equals to two. अब यहाँ से अगर आप थ्री कॉमन ले लीजिए, सो ये आ गया a minus b is equals to two, so ये आ गया a minus b is equals to two by three. तो a और b के बीच का रिलेशन निकालना था, तो ये रिलेशन आ गया a minus b is equals to two by three. So this is the final answer. हो सकता है आपसे क्वेश्चन में a और b की वैल्यू पूछ ले, अगर वैल्यू पूछता तो function at x is equals to three defined होता, आपको कोई नंबर के फॉर्म में मिल रहा होता, तो आप सबसे पहले क्या करते, एल एच एल को इससे इक्वेट करते, फिर आर एच एल को इससे इक्वेट करते, दो इक्वेशंस बनाते, दोनों को साइमल्टेनियसली सॉल्व कर लेते, you will get the value of a and b. पर यहाँ पे रिलेशनशिप पूछा था ए और बी के बीच में, क्योंकि यहाँ पे ये फंक्शन की अलग से वैल्यू नहीं मेंशन थी, एज अ रिजल्ट हमने ए और बी की दोनों की वैल्यू निकाल ली in terms of each other. Is this clear to each and every one of you? क्या ये सबको क्लियर? सो सेम वैसे ही क्वेश्चन है, क्या कह रहा है यहाँ पे, कह रहा है फंक्शन दिया हुआ है कुछ इस तरीके से, three a x plus b for x greater than one, eleven for x is equals to one and for x less than one दिया है five a x minus two b. अब यहाँ पे क्या कह रहा है, यहाँ पे कह रहा है अगर ये फंक्शन कॉन्टिन्यूअस है at x is equals to one पे, तो इसी क्वेश्चन की मैं बात कर रहा था, अगर ये function at x is equals to one पे कॉन्टिन्यूअस है तो बताइए यहाँ से कि value of a and b क्या होगा। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, फिर से वही एल एच एल निकालिए, आर एच एल निकालिए, value of the function at that particular point निकालिए, यानी x is equals to one पे निकालिए। So f x is equals to, या फिर ऐसे लिखें इसको f of one. So f of one यहाँ से किसके बराबर आ जाएगा, at x is equals to one, value of the function is equals to eleven, तो ये इलेवन के बराबर आ गया। एल एच एल निकाले मतलब L H L limit x tending to one minus f x, क्यों, क्योंकि फंक्शन दिया है कि ये कॉन्टिन्यूअस है at x is equals to one, तो एल एच एल निकाला one minus f x, one minus मतलब वन से लेस वैल्यू, तो वन से लेस वैल्यू पे आउटपुट क्या है, वन से लेस वैल्यू पे आउटपुट है ये। सो ये हो गया limit x tending to one, function की वैल्यू हो गई five a x minus two b. अब एक्स की जगह अगर वन रखो तो ये आ गया five a minus two b. So this is the value of L H L. तो let's find R H L. R H L निकालते हैं तो क्या हो गया, ये हो गया limit x tending to one plus f x. One plus का मतलब है value of x is greater than one. So when x is greater than one, output f x किसके बराबर है, three a x plus b. So ये हो गया limit x tending to one, three a x plus b. अब एक्स की जगह अगर वन रखें तो क्या आ जाएगा, three a plus b, right. और फंक्शन की वैल्यू इलेवन के बराबर दी है। अब क्योंकि ये फंक्शन कॉन्टिन्यूअस है तो हम यहाँ से डेफिनेटली ये कह सकते हैं कि लड़के को लड़की से प्यार है, लड़की को लड़के से प्यार है, और mummy papa at x is equals to one दोनों आपस में राजी हैं, ठीक। सो एल एच एल की वैल्यू भी इलेवन के बराबर, आर एच एल की वैल्यू भी इलेवन के बराबर। अब अगर यहाँ से इक्वेशन बनाए तो पहली इक्वेशन बनेगी five a minus two b is equals to eleven, और R H L F one को करें तो यहाँ से आ जाएगा three a plus b is also equals to 11। तो हमको a और b की वैल्यू निकालनी थी, सो दैट मीन्स हमको दो अननोन है। सो अगर दो अननोन है तो हमको दो इक्वेशंस बनानी है, दो इक्वेशंस बनाएंगे, दो अननोन सॉल्व कर सकते हैं। अब इन दोनों को साइमल्टेनियसली सॉल्व करने के लिए हमने क्या किया, इस पूरी इक्वेशन को दो से मल्टीप्लाई करा दिया, तो ये हो गया six a plus two b is equals to twenty two. Now if we add both the equations together, दोनों इक्वेशंस को ऐड कर दिया जाए, सो ये minus two b plus two b cancel हो जाएगा, फाइव ए प्लस सिक्स ए ये कितना हो जाएगा, eleven a is equals to thirty three. So यहाँ से ए की वैल्यू किसके बराबर आ गई, ए की वैल्यू आ गई थ्री के बराबर। So value of a is equals to three. अब वैल्यू ऑफ ए अगर थ्री के बराबर आ गई तो यहाँ पे रख लेंगे तो ये कितना हो जाएगा nine, eleven minus nine that is two. So b की वैल्यू आ जाएगी यहाँ से टू के बराबर। सो ए की वैल्यू आ गई थ्री के बराबर, बी की वैल्यू आ गई टू के बराबर, and that is the question.
अगला क्वेश्चन देखिए, बेहतरीन क्वेश्चन है। अब इस क्वेश्चन में हो सकता है कुछ बच्चों की नींदें उड़ जाएं, दिक्कतें आ जाएं, पर टेंशन वाली बात नहीं है। मैंने CONTINUITY AND DIFFERENTIABILITY की एक शीट बनाई है, जिस शीट में सिर्फ 148 क्वेश्चन है, 148 क्वेश्चन है। आपने अगर वो 148 क्वेश्चंस कर लिए तो पूरा का पूरा CONTINUITY AND DIFFERENTIABILITY आपको फिंगर टिप्स पे हो जाएगा, आप आराम से उसको सॉल्व कर सकते हैं। तो क्या है ये, examine the function f x is equals to two x plus two minus sixteen upon four x minus sixteen at x is equals to two. क्या ये कॉन्टिन्यूअस है x is equals to two पे? अच्छा ये कॉन्टिन्यूअस है तो कह रहा है k की वैल्यू निकालिए। अगर ये कॉन्टिन्यूअस है तो k की वैल्यू निकालिए। तो अच्छा सबसे पहले लिमिट निकाल लेते हैं। तो लिमिट यहाँ पे क्या है, लिमिट है लिमिट x tending to 2 रखने पे। अब देखिए क्योंकि x not equal to 2 है, मतलब चाहे आप x की वैल्यू 2 से बड़ी रखिए या 2 से छोटी रखिए, आउटपुट हमेशा यही आएगा, मतलब L H L R H L दोनों की वैल्यू सेम आएगी। क्या आएगी, ये आएगी 2 की power x plus two minus sixteen upon four की पावर x माइनस सिक्सटीन। अब यहाँ पे अगर x की जगह आप 2 रख देंगे तो ये 0 बाई 0 फॉर्म आ रहा है, which is the indeterminate form. अब इस इनडिटर्मिनेट फॉर्म को हटाने के लिए आप यहाँ पे डिफरेंशिएशन भी कर सकते हो, आप यहाँ पे रैशनलाइजेशन भी कर सकते हो, आप यहाँ पे आइडेंटिटीज भी पुट कर सकते हो, आप यहाँ पे डायरेक्ट लिमिट वाले फॉर्मूले भी लगा सकते हो, whichever is easier for you, you can do that. अब ये 2 की पावर x प्लस 2 4 की पावर x से डिफरेंशिएशन करने में थोड़ा सा दिक्कत आ जाएगी, तो हम इसको और आसानी से क्या कर सकते हैं, मोल्ड कर सकते हैं यूजिंग आइडेंटिटीज। एक्सपोनेंट्स वाली आइडेंटिटीज को यूज करते हुए इसको इजीली सॉल्व कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं? सो 2 की पावर टू एक्स प्लस 2 है, क्या हम इसको ये लिख सकते हैं 2 की पावर x इंटू 2 की पावर 2 माइनस सिक्सटीन अपॉन 4 को लिख सकते हैं 2 का स्क्वायर की पावर x माइनस 16 को लिख सकते हैं 4 का स्क्वायर। बोलिए हाँ या ना, लिख सकते हैं कि नहीं? बिल्कुल लिख सकते हैं भाई। कैसे? 2 की पावर x इंटू 2 की पावर 2, तो आपने क्लास 8 में पढ़ा था a की पावर m इंटू a की पावर n।
बेस सेम होते हैं तो पावर्स आपस में क्या हो जाती हैं, ऐड हो जाती हैं। तो इसको लिख सकते हैं a की पावर m प्लस n। कौन से चैप्टर में पढ़ा था? चैप्टर का नाम था एक्सपोनेंट्स, राइट। सो एक्सपोनेंट्स में you have studied this, a to the power m, a to the power n, दोनों अगर बेस सेम है तो पावर्स ऐड हो जाती हैं, m प्लस n आ जाता है। बहुत बढ़िया बात है सर, आ जाता है बिल्कुल। तो ये जो x प्लस टू है इसको ब्रेक करके लिखा टू की पावर x इंटू टू की पावर टू। आगे देखिए, अब इसको लिख सकते हैं फर्दर कैसे, इसको लिख सकते हैं फर्दर ऐसे, लिमिट x टेंडिंग टू टू। अब देखिए टू का स्क्वायर यानी फोर, अगर फोर यहाँ से कॉमन ले ले तो क्या बचेगा, टू की power x minus four common लेने पे यहाँ पे बचा फोर, टोटल अपॉन टू का स्क्वायर, तो टू के स्क्वायर की पावर x क्या, इसको ये भी तो लिख सकते हैं टू की पावर x का स्क्वायर माइनस फोर का स्क्वायर। तो ये जो टू की पावर टू की पावर x था, अगेन देखिए टू की पावर, या ऐसे अगर देखें जो आपने प्रॉपर्टी पढ़ी है, a की पावर m की power n can be written as a की पावर n की पावर m, तो ऐसे इस तरीके से लिखा जा सकता है। तो इसको हमने लिख लिया, x की जगह टू कर दिया, टू की जगह x कर दिया। फायदा क्या हुआ? फायदा देखिए ये हुआ कि जो ऊपर वाला पार्ट आया वो तो आपका आया limit x tending to two, four common ले लिया था, टू की पावर x माइनस फोर आ गया था, नीचे फॉर्मूला बन गया a square minus b square, two की पावर x का स्क्वायर माइनस फोर का स्क्वायर। तो a square minus b square किसके बराबर होता है, a plus b a minus b. So this can be written as two की power x minus four into two की पावर x प्लस फोर। इस तरीके से हमने इसको ब्रेक कर लिया a square minus b square का फॉर्मूला लगा के। अब फायदा ये हुआ यहाँ से टू की पावर x माइनस फोर से टू की power x minus four cancel out हो गया। अब बचा क्या, फोर अपॉन टू की power x plus four. Now let's again put the value of x is equals to two. X की वैल्यू टू यहाँ पे सब्सटीट्यूट करते हैं तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा फोर अपॉन टू की power two plus four, four plus four eight हो गया, तो ये हो गया फोर अपॉन एट। इसको फर्दर कैंसिल आउट करेंगे तो कितना हो गया, वन बाई टू। सो लिमिट की वैल्यू कितनी आ गई, हाफ के बराबर। नाउ एफ ऑफ टू किसके बराबर दिया है, सो एफ ऑफ टू दिया है के के बराबर। हमको के की वैल्यू निकालनी थी। Now since this function is continuous so we can say k की वैल्यू किसके बराबर आ जाएगी, लिमिट की वैल्यू के बराबर आ जाएगी, which is equals to one by two. So value of k किसके बराबर है, one by two. So that means option B is the right answer. Option B जो है हमारा ये correct answer।
Let's move to the next question. Next question पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है examine the following function for continuity. अभी वाला क्वेश्चन कर लिया था हम लोगों ने, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। ये वाला क्वेश्चन अभी हमने किया था। ओके, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने। कह रहा है examine the following function for the continuity. अब देखिए इसके लिए मैं आपको इस क्वेश्चन को थोड़ा सा लिख के दिखा देता हूँ, क्योंकि थोड़ा छोटा छोटा लिखा है तो हो सकता है ना दिखाई दे रहा हो। So f x is equals to, इसको लिखा है one minus cos two a x upon x square eight for x not equal to zero, for x equals to zero. कह रहा है what will be the value of a so that the function may be continuous at x is equals to zero. So at x is equals to 0 ये फंक्शन कैसा है, कॉन्टिन्यूअस है at x is equals to 0। आपसे कह रहा है a की वैल्यू निकालिए। अब कैसे a की वैल्यू निकाल सकते हैं ये देखते हैं। चलिए, तो सबसे पहले left hand limit right hand limit अलग अलग निकालने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि x not equal to 0 पे हमारा फंक्शन कैसा है, एक ही आउटपुट है। तो चाहे आर एच एल निकालो चाहे एल एच एल निकालो, वैल्यू यहाँ से सेम आएगी। चलिए, तो यहाँ पे आ जाएगा limit x tending to 0 1 minus cos two a x upon x square. अब देखिए यहाँ पे अगर आप x tending to 0 रखते हैं तो 0 रखने पे क्या आ जाएगा, 0 बाई 0 फॉर्म। अब 0 बाई 0 फॉर्म अगर आ रहा है, क्योंकि cos 0 की वैल्यू 1 होती है, तो 1 माइनस 1 0 upon 0, 0 by 0 form आ रहा है, तो किसको याद करना है, एल हॉपिटल रूल को। एल हॉपिटल रूल को अगर यहाँ से याद किया जाए तो ये हो जाएगा limit x tending to 0, numerator को अलग डिफ्रेंशिएट करो, डिनोमिनेटर को अलग डिफ्रेंशिएट करो। 1 का डिफ्रेंशिएशन 0, कॉस का डिफ्रेंशिएशन साइन, तो माइनस माइनस ये हो जाएगा plus sine two a x. Chain rule लगाएंगे, इसके अंदर एंगल पे जाएंगे तो टू ए एक्स का डिफ्रेंसिएशन क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा two a upon x square का डिफ्रेंसिएशन क्या हो जाएगा, सो एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंसिएशन हो जाएगा टू एक्स। तो क्या किया हमने यहाँ पे, एल हॉपिटल रूल लगाया। ISC वाले बच्चे एल हॉपिटल रूल लगा सकते हैं, डायरेक्टली आपका जो आंसर आएगा उस पर आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे क्लास ट्वेल्थ में। सो, इस साल भी मिले थे, अगले साल भी मिलेंगे, 2025 में भी मिलेंगे, इंप्रूवमेंट में भी मिलेंगे। 2 से 2 कैंसिल आउट हो गया, ए कांस्टेंट है, ए को बाहर कीजिए, तो अगर ए को आपने बाहर किया तो ये हो गया limit x tending to 0, a को बाहर किया, यहाँ पे क्या बचा, यहाँ पे बचा sine two a x upon x. अब आपको एक आइडेंटिटी याद होगी जो आपने लिमिट क्लास इलेवेंथ में पढ़ा था। सो वो आइडेंटिटी थी limit x tending to 0 sine x upon x, this is equals to 1। ये 1 के बराबर होता था। एक चीज आपने यहाँ पे ध्यान देनी है, वो क्या है कि अगर ये x है तो ये भी x होना चाहिए, अगर यहाँ पे 2x होता तो यहाँ पे भी 2x होना चाहिए, अगर यहाँ पे 3a होता तो नीचे 3a होना चाहिए। मतलब यहाँ पे अगर जो भी होगा नीचे भी वही एंगल होना चाहिए, बस ये आपको दिमाग में रखना है। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे 2ax दिया है तो नीचे भी 2ax होना चाहिए। अब x ऑलरेडी आ रहा है तो हमने क्या किया, 2a से मल्टीप्लाई किया नीचे और 2a से मल्टीप्लाई किया ऊपर। क्लियर है? हमने नीचे 2a से मल्टीप्लाई किया तो ऊपर भी 2a से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, क्यों, बैलेंस आउट करने के लिए। अब जब हमने इसको बैलेंस आउट किया तो for x tending to 0 sine two a x upon two a x, ये जो पूरी वैल्यू है ये 1 के बराबर आ जाएगा। A into two ए करेंगे तो ये हो गया 1 into a into two a, तो ये किसके बराबर आ गया, ये आ गया टू ए क्यूब के बराबर। सो जो लिमिट की वैल्यू आई वो किसके बराबर आ गई, टू ए क्यूब के बराबर आ गई। अब अगर लिमिट यहाँ से टू ए क्यूब आ गई, हमको निकालनी है किसकी वैल्यू, ए की वैल्यू। अब हमको पता है value of the function f of zero किसके बराबर है, so f of zero as given in the question is equals to eight, ये एट के बराबर है, ठीक। So that means two a cube is equals to eight, so a cube is equals to four. So यहाँ से ए की वैल्यू क्या आ जाएगी, सो यहाँ से ए की वैल्यू आ जाएगी two root two, two root two आ जाएगा ना, नहीं टू रूट टू नहीं आएगा, टू रूट टू तो नहीं आएगा यहाँ से, ए को बाहर किया था हमने, ओके, फिर टू ए से नीचे मल्टीप्लाई किया, टू ए से ऊपर मल्टीप्लाई किया, तो ये टू ए स्क्वायर आएगा ना कि क्यूब, ये टू ए स्क्वायर आ रहा है यहाँ पे, टू ए स्क्वायर, सो ये आ जाएगा two a square is equals to eight, two a, a square is equals to four, so a की वैल्यू आ जाएगी यहाँ से plus minus two. So the value of a will be equal to plus minus two, तो प्लस माइनस टू कौन सा है, option B. So option B is the right answer, value of a is plus minus two. अब इस क्वेश्चन को देखिए, कह रहा है examine the following, uh, functions for continuity, what will be the value of f of pi by four. So function दिया है f x is equals to root two cos x minus one upon cot x minus one for x not equal to pi by four. So अगर ये फंक्शन कॉन्टिन्यूअस है at x is equals to pi by four, कह रहा है find the value of f pi by four. ठीक, अब समझिए, अगर ये फंक्शन कॉन्टिन्यूअस है at x is equals to pi by four, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है कि जो लिमिट की वैल्यू होगी वही वैल्यू f पाई बाय फोर की होगी, तो हमको f पाई बाय फोर की वैल्यू निकालनी है। सो that means basically हमको ये लिमिट सॉल्व करना है, कहाँ पे, for x tending to pi by four. तो अगर यहाँ पे लिखा जाए तो इसको लिख सकते हैं for limit x tending to pi by four root two cos x minus one upon cot x minus one. अब देखिए अगर x tending to pi by four यहाँ पे रखते हैं तो पाई बाय फोर रखने पे क्या हो जाएगा, ये जो है ये जीरो बाई जीरो फॉर्म में आ जाएगा, यानी इनडिटर्मिनेट फॉर्म। अगर ये इनडिटर्मिनेट फॉर्म में आया, जीरो बाई जीरो फॉर्म में आया, तो आप क्या कर सकते हैं, एल हॉपिटल रूल को याद कर सकते हैं। ठीक, सो एल हॉपिटल रूल को अगर यहाँ से याद किया जाए तो क्या कहता है एल हॉपिटल रूल, ऊपर वाले को अलग डिफरेंशिएट करो, नीचे वाले को अलग डिफरेंशिएट करो। तो जब x की जगह पाई बाई फोर रख रहे हैं तब ये जीरो बाई जीरो फॉर्म आ रहा है, ये याद रखिएगा, ठीक है। और कभी भी जीरो बाई जीरो फॉर्म आए तो एल हॉपिटल रूल लगाओ। So limit x tending to pi by four रखने पे ये क्या हो जाएगा, root two
को रोका, कॉस एक्स को ठोका, तो कॉस एक्स का डिफरेंशिएशन होता है माइनस साइन एक्स और माइनस वन का डिफरेंशिएशन जीरो ही हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कॉट एक्स का डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा? सो कॉट एक्स का डिफरेंशिएशन होता है माइनस कोसेक स्क्वायर एक्स, ये इसका डिफरेंशिएशन होता है, राइट। सो यहाँ से माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, रूट टू कॉन्स्टेंट है, इसको बाहर निकाला तो रूट टू बाहर निकल गया, ये हो गया limit x tending to pi by four sine x upon cosec square x. तो कोसेक स्क्वायर एक्स का मतलब क्या हो गया? कोसेक स्क्वायर एक्स का मतलब हो गया कोसेक का रेसिप्रोकल होता है साइन, तो इसको लिख सकते हैं one upon sine square x, तो साइन स्क्वायर एक्स ऊपर चला जाएगा, या इसको लिख सकते हैं ऐसे one upon sine square x. बोलिए हाँ या ना? क्यों? क्योंकि कोसेक स्क्वायर एक्स किसके बराबर है? कोसेक स्क्वायर एक्स बराबर है one upon sine square x के। क्यों? क्योंकि साइन एक्स जो होता है वो होता है वन अपॉन कोसेक एक्स के बराबर। ये दसवीं क्लास में पढ़ा था ट्रिग्नोमेट्री, सॉरी नाइन्थ क्लास में पढ़ा था ट्रिग्नोमेट्री में, साइन और कोसेक रेसिप्रोकल होते हैं, कॉस और सेक रेसिप्रोकल होते हैं, ठीक। तो ये जो साइन स्क्वायर है ये ऊपर चला जाएगा, तो ये क्या हो गया? ये हो गया root two times limit x tending to pi by four sine cube x आ गया, ठीक। अब साइन क्यूब एक्स, तो साइन क्यूब एक्स की जगह एक्स की जगह अगर पाई बाई फोर रखें तो क्या आ जाएगा? ये आ जाएगा root two times sine pi by four का होल क्यूब। तो भाई देखिए साइन क्यूब एक्स बोलो या sine pi by four x की जगह अगर पाई बाई फोर रखेंगे तो sine cube pi by four बोलो, मैंने बताया sine cube pi by four बोलो या साइन पाई बाई फोर का होल क्यूब बोलो, both of the things are same. तो इसको हमेशा समझिएगा, ये अलग अलग नहीं है, ये एक ही चीज है। Sine cube pi by four बोलो या साइन पाई बाई फोर का होल क्यूब बोलो, both of the things are same, ठीक। तो साइन पाई बाई फोर का क्यूब करेंगे तो साइन पाई बाई फोर किसके बराबर होता है? वन बाई रूट टू, तो ये हो जाएगा root two into one by root two into one by root two into one by root two. भाई ये तो हुआ क्यूब का मतलब three times of the same number, right. तो साइन पाई बाई फोर की वैल्यू वन बाई रूट टू होती है, एक रूट टू से रूट टू कट गया, ये कितना आ गया one by root two, one by root two कितना आ गया, ये आ गया हाफ के बराबर। F of pi by four की वैल्यू किसके बराबर आ जाएगी? F of pi by four की वैल्यू आ जाएगी वन बाई टू के बराबर। So f of pi by four is equals to one by two. So इसी तरीके के क्वेश्चंस आपके बोर्ड एग्जामिनेशंस में आपसे पूछे जा सकते हैं, यही वाले क्वेश्चंस आपके पास बोर्ड एग्जामिनेशंस में आते हैं। ऐसे क्वेश्चंस को आपको इसी तरीके से सॉल्व करना है।
सो Differentiability में सबसे पहले आ जाते हैं, देखो ये डिफरेंशिएशन के बेसिक फॉर्मूले। So you have to first of all understand these formulas, learn these formulas, because if you learn these formulas तो आपके लिए इजी हो जाएगा इंटीग्रेशन वाले पार्ट को करना, because यही फॉर्मूले वहां पे उल्टी तरीके से बस पूछे जाते हैं, बाकी कोई भी ज्यादा इसमें चेंजेस नहीं है। चलिए तो सबसे पहले हम बात करते हैं जो इसका बेसिक फॉर्मूला होता है डिफरेंशिएशन का, वो होता है x to the power n. So d by d x of D by d x of x to the power n. तो इसमें क्या होता है, ये जो पावर n होती है ये कूद के आगे आ जाता है और x to the power ऊपर एक कम हो जाती है, पावर n minus one हो जाता है। So this is the basic formula of differentiation. जिनको पता है बहुत अच्छी बात है, जिनको नहीं पता है फिर से सुन लो, फिर से रिवीजन हो जाएगा। ठीक, बिल्कुल बेसिक से बता रहा हूँ, तो हो सकता है थोड़ा सा बोरिंग हो जाए उन बच्चों के लिए जिनको ऑलरेडी ये सब चीज़ें आती हैं, लेकिन पेशेंस रखिए, सारी चीज़ें कराएंगे, अभी तगड़े क्वेश्चन भी कराएंगे, बढ़िया वाले क्वेश्चन भी कराएंगे, सब कुछ होगा। तो बिल्कुल बेसिक से लेके चल रहे हैं। सो, अगर x की पावर n का डिफरेंशिएशन करेंगे तो n आगे आ जाता है, x to the power n minus one हो जाता है। सो फॉर एग्जाम्पल अगर हमको डिफरेंशिएशन करना है x cube का, सो x cube का डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा, ये जो पावर थ्री है ये कूद के आगे आ जाएगी और x to the power three minus one करेंगे तो ये टू के बराबर आ जाएगा। So the differentiation of x cube is three x square. I hope this is clear to each and every one of you. मुझे लगता है ये सबको क्लियर है। Then d by d x of x to the power n इस तरीके से करेंगे, ये मैंने आपको बता दिया। अब अगर आपके पास दिया है d by d x of a x plus b to the power n, तो यहां पे क्या हो जाएगा भाई, अब देखिए अगर ए एक्स प्लस बी है टू द पावर एन है, तो यहां पे लगता है एक रूल जिसको हम लोग कहते हैं चेन रूल। क्या होता है ये चेन रूल? सो ये चेन रूल काफी इंपॉर्टेंट है। तो पहले मैं आपको फॉर्मूले बता देता हूं, फिर मैं आपको चेन रूल बता दूंगा। तो पहले बेसिक बेसिक फॉर्मूले डिस्कस कर लेते हैं और फिर उसके बाद चेन रूल वाले भी बात कर लेंगे। तो याद रखिएगा साइन एक्स का डिफरेंशिएशन कॉस एक्स होता है, कॉस एक्स का डिफरेंशिएशन माइनस साइन एक्स होता है, टैन का डिफरेंशिएशन सेक स्क्वायर, कॉट का माइनस कोसेक स्क्वायर, सेक का sec x tan x, cosec का cosec x cot x negative sign के साथ, साइन इनवर्स एक्स का one upon under root one minus x square minus cos inverse x में माइनस का साइन लग जाता है, tan inverse x one upon one plus x square, cot inverse x में फिर माइनस का साइन लग जाता है, so minus one upon one plus x square, sec inverse x का one upon mod x under root x square minus one, cosec inverse x का one upon mod x under root x square minus one with a negative sign. तो ये दोनों फॉर्मूले जो हैं सेम सेम हैं, बस नेगेटिव साइन की यहाँ पे एडिशन और सब्सट्रैक्शन है। तो यहाँ पे नेगेटिव साइन लगा, यहाँ नहीं लगा, दैट्स इट। अब याद कैसे करना है, तो देखिए जितने भी फंक्शंस हैं जिनका नाम शुरू हो रहा है सी से, whose name is starting with letter C, तो आपको पता है भाई जितने भी जीवन में हमारे लोग हैं, दोस्त हैं, जितने भी सी हैं, वो सब कैसे होते हैं भाई, बहुत नेगेटिव होते हैं, राइट। तो उन नेगेटिव लोगों के लिए से याद रखिएगा कि जो सी से शुरू होने वाला फंक्शन है वो सब कैसा है, नेगेटिव है। तो उसका जो डिफरेंशिएशन होता है उसमें क्या आता है, माइनस का साइन आता है। तो सी से याद रखिएगा माइनस का साइन। सो कॉस का डिफरेंशिएशन नेगेटिव होगा, कोसेक का डिफरेंशिएशन नेगेटिव होगा, कॉट का डिफरेंशिएशन नेगेटिव होगा। तो जो भी फंक्शन सी से शुरू हो रहे हैं, जिनका नाम सी से शुरू हो रहा है, जिनके नाम के आगे सी लिखा है, वो नेगेटिव ही है भाई, तो उनका डिफरेंशिएशन नेगेटिव होगा। ये आपको याद करना है। बाकी ये जो फॉर्मूले हैं अभी आप जब करोगे तो करते करते आपको याद हो जाएगा, ठीक है। अब इसमें अपन बात करेंगे कुछ और थोड़ी सी।
क्या बात करेंगे देखिए, तो इसमें हम बात करेंगे सबसे पहले एक रूल की जिसको हम कहते हैं chain rule. Now what is this chain rule? Chain rule क्या होता है? सो, जब भी अपन डिफरेंशिएशन करते हैं तो तीन तरीके के रूल्स लगते हैं। एक लगता है चेन रूल, एक लगता है प्रोडक्ट रूल, एक लगता है क्वेश्चन रूल। सो ये रूल्स आपको पता होने चाहिए बिफोर स्टार्टिंग विद डिफरेंशिएशन। और अगर ये रूल्स आपके सही हैं, ये बहुत बेसिक्स हैं, अगर ये बेसिक्स आपके सही हैं तो डेफिनेटली आप आराम से डिफरेंशिएशन भी कर लोगे, फिर उसके बाद इंटीग्रेशन भी आपके लिए हलवा हो जाएगा, राइट। तो चेन रूल क्या होता है? चेन रूल ये कहता है कि जिस तरीके से चेन जो होती है वो इंटरलॉक के फॉर्म में होती है, और अगर आपको ये इंटरलॉक खोलने हैं, if you want to open these interlock, तो आप क्या करोगे, इसको बाहर से खोलना शुरू करोगे। तो सबसे पहले ये वाला और ये वाला इंटरलॉक खोलोगे, फिर इसके अंदर आओगे, ये वाला ये वाला खोलोगे, फिर इसके अंदर आओगे, यहाँ पे आओगे, ठीक। तो जैसे चेन में बाहर से अंदर जाते हैं वैसे ही सेम टू सेम इस पर्टिकुलर चेन रूल में जब भी हम डिफरेंशिएशन करते हैं, जैसे इस तरीके के फंक्शन का अगर अपन को डिफरेंशिएशन करना है तो ये डिफरेंशिएशन कैसे होगा ये समझिएगा, और बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत बेसिक सा है। तो चेन रूल में क्या होता है, हम फंक्शन को बाहर से डिफरेंशिएट करना शुरू करते हैं। तो अगर बाहर से डिफरेंशिएट करें तो सबसे पहले हमको क्या मिलेगा, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन साइन। साइन का डिफरेंशिएशन क्या होता है, सो साइन का डिफरेंशिएशन होता है सर कॉस। तो ये हो जाएगा कॉस ऑफ एक्स स्क्वायर। तो साइन एक्स स्क्वायर, जहां पे एक्स स्क्वायर इसका एंगल है, इसका जब डिफरेंशिएशन करेंगे तो ये आ गया कॉस एक्स स्क्वायर। अब कॉस एक्स स्क्वायर के बाद साइन के बाद इसके और अंदर जाना है, तो इसके और अंदर जाएंगे तो क्या आएगा, एक्स स्क्वायर आएगा। एक्स स्क्वायर का अगर डिफरेंशिएशन करेंगे तो एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन क्या होता है, तो भाई अभी मैंने आपको बताया एक्स की पावर एन का जो डिफरेंशिएशन होता है वो होता है n x n minus one. So x square का डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा, so d by d x of x square अगर करेंगे तो टू आगे आ जाएगा, x to the power two minus one that is one, तो ये टू एक्स के बराबर आ जाएगा। तो यहाँ पे हम लगाएंगे मल्टीप्लीकेशन का साइन और फिर इसके दिल तक जाएंगे और दिल तक जाके इसको डिफरेंशिएट करेंगे। तो दिमाग बाहर से शुरू होना है और दिल तक, अंदर तक जाना है और अंदर तक जाके डिफरेंशिएट करना है। तो बाहर से डिफरेंशिएट करना शुरू करना है और धीरे धीरे अंदर जाना है। क्या ये क्लियर है? Is this clear? तो ये आपको समझ में आ गया होगा, this is known as chain rule. अब इसी चेन रूल को थोड़ा सा और आगे मॉडिफाई करते हैं। सो लेट्स से अगर हमारे पास फंक्शन दिया है under root of sine x का d by d x, now d by d x of under root sine x, इसका अगर डिफरेंशिएशन करना है तो कैसे इसका डिफरेंशिएशन करेंगे? तो समझिए, अगर हमको डिफरेंशिएशन करना है अंडर रूट एक्स का, सो अंडर रूट एक्स को हम क्या लिख सकते हैं, अंडर रूट एक्स को लिख सकते हैं x to the power half. Root x can be written as x to the power half. Now if you want to differentiate x to the power half, what we'll get is this 1 by 2 will come in the front, so this will become 1 by 2 x, then 1 by 2 minus 1, so which is 1 by 2 X to the power minus one by two which can also be written as one upon two root x. तो इसको डायरेक्टली याद कर सकते हैं हम कि रूट एक्स का जो डिफरेंशिएशन होता है वो होता है वन अपॉन टू और नीचे डिनोमिनेटर में रूट एक्स। तो सबसे पहले अगर इसके बाहर से अंदर तक जाएं, ठीक, बाहर से अंदर तक जाएं तो बाहर सबसे पहले क्या मिलेगा, बाहर सबसे पहले हमको मिलेगा ये रूट। तो अगर ये रूट मिलेगा तो इस रूट के हिसाब से इसको डिफरेंशिएशन करना है। अब रूट के हिसाब से कैसे डिफरेंशिएशन करना है, तो ये जो साइन एक्स है ना, इसको आप ट्रीट कीजिए एज एक्स। इस साइन एक्स को आप मन में सोचिए कि ये सिर्फ एक्स है। तो रूट एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होता है भाई, रूट एक्स का डिफरेंशिएशन होता है one upon two root x. अब ये एक्चुअल में रूट एक्स तो नहीं है, ये एक्चुअल में तो साइन एक्स ही है। तो हमने यहाँ पे लिख लिया one upon two root sine x as it is. अब इसके अंदर जाना है, तो जब इसके अंदर जाएंगे, रूट के अंदर जाएंगे, तो रूट के अंदर हमको क्या मिलेगा, trigonometric function which is sine. अब साइन का डिफरेंशिएशन क्या होगा, तो इसके लिए हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे, इसके अंदर नहीं लिखेंगे, याद रखिएगा, ये तो इसका डिफरेंशिएशन था into differentiation of sine x. Sine x का डिफरेंशिएशन क्या होता है, तो साइन एक्स का डिफरेंशिएशन होता है कॉस एक्स। तो ये इसका फाइनल आंसर आ जाएगा। Final answer will be cos x upon two root sine x. So this is the final answer, this is the final differentiation of d by dx of under root sin x. Is this clear to each and every? तो क्यूब रूट के डिफरेंशिएशन के लिए हम क्या करेंगे, क्यूब रूट के डिफरेंशिएशन को हम लिख सकते हैं क्यूब रूट ऑफ x का d by dx करेंगे। So this can be written as x to the power one by three. अब x to the power one by three का अगर डिफरेंशिएशन करेंगे तो क्या आ जाएगा, x to the power one by three में आ जाएगा वन बाई थ्री आगे आ जाएगा x to the power one by three minus one which is equals to one by three x to the power minus two by three. ये आता है differentiation of cube root of x. तो क्यूब रूट ऑफ एक्स का डिफरेंशिएशन आता है ये इसके बराबर। इसके बाद आता है product rule. Now what is this product rule? Product rule क्या होता है, किस तरीके से हम प्रोडक्ट रूल लगा सकते हैं और कब लगता है ये प्रोडक्ट रूल? तो जब भी आपके फंक्शंस दिए होते हैं in the form of product, तो अगर दो फंक्शंस दिए हैं, let's say x and sine x. अब यहाँ पे अगर देखिए, अगर ये function y is equals to x sine x है, तो ये दो फंक्शन से मिलके बना है। This is algebraic function and this is trigo function, right. तो यहाँ पे दो तरीके के फंक्शंस हैं, ट्रिगो फंक्शन और algebraic function. So this is made up of two functions. So whenever we have two functions in the form of product, we always use product rule to differentiate it. So if we want to find dy by dx, so how we can find dy by dx is, पहले हमने x को रोका, देन हमने डिफरेंशिएशन किया sin x का, तो पहले फंक्शन को रोका, दूसरे फंक्शन को ठोका प्लस दूसरे फंक्शन को रोका एंड पहले फंक्शन को ठोका। ठोका here refers to differentiation किया, राइट। सो x को रोका, sin x का differentiation is cos x plus sin x को रोका, x का डिफरेंशिएशन क्या होता है भाई? सो x का डिफरेंशिएशन हो जाता है वन के बराबर। क्यों हो जाता है? देखिए x को लिख सकते हैं x to the power one. अब x to the power one में वन आगे आ जाएगा, x to the power one minus one हो जाएगा zero. Something to the power zero is always equals to one, तो इसलिए x का जो डिफरेंशिएशन होता है वो किसके बराबर होता है? वन के बराबर। तो ये वन के बराबर आ गया। अब यहां से आपका ये आ गया final answer. So this is your final answer, जो भी है ये आपका फाइनल आंसर है। इसी को कहते हैं प्रोडक्ट रूल। प्रोडक्ट रूल को जनरल तरीके से किस तरीके से लिखते हैं? तो जनरलाइज तरीके से हम लोग लिखते हैं इसको d by d x of u into v, where u and v are two functions जो प्रोडक्ट के फॉर्म में दिए हुए हैं, राइट। तो यहां पे अगर इसको डिफरेंशिएट करते हैं तो पहले को रोकते हैं, दूसरे को ठोकते हैं, प्लस का साइन लगाते हैं, दूसरे को रोकते हैं एंड पहले को ठोकते हैं। So this is how we differentiate using the product rule. E की power x into x cube, बताइए what will be the differentiation of this particular function, what will be the answer to this question. जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या आने वाला है। बताइए भाई इसका आंसर क्या आएगा, जल्दी से बता दीजिए, देखें समझे कि आता है कि नहीं आता है, कि समझ में आता है कि नहीं आता है। बताइए भाई इसका डिफरेंशिएशन क्या आएगा, d by d x of e की power x into x cube, इसका डिफरेंशिएशन क्या आएगा। सो, इसके डिफरेंशिएशन को करने के लिए क्या करेंगे, अगेन प्रोडक्ट रूल लगाएंगे, e की पावर x को रोका, d by d x of x cube किया, प्लस x cube को रोका, d by d x of e की पावर x किया, e की पावर x को रोका, x cube का डिफरेंशिएशन आ जाएगा three x square plus x cube को रोका, e की पावर x का डिफरेंशिएशन सबसे मुश्किल होता है, e की पावर x का डिफरेंशिएशन होता है e की पावर x, तो ये वापस e की पावर x आ गया। अब टोटल में से अगर आप e की पावर x कॉमन ले लो, so you will be left with three x square plus x cube. So this is your final answer. ये आ गया आपका फाइनल आंसर, e की power x three x square plus x cube, this is your final answer. Is this clear to each and every one of you? Quotient rule. अब ये क्वोशेंट रूल क्या कहता है? क्वोशेंट रूल ये कहता है that whenever we have differentiation of the functions which are in the form of rational function या फिर फ्रैक्शन के फॉर्म में है, वो फंक्शन जो फ्रैक्शन के फॉर्म में है, p by q के फॉर्म में है, न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर के फॉर्म में है, तो अगर कभी भी ऐसे दो फंक्शंस दिए हैं जिनका हमको डिफरेंशिएशन करना है तो हम इनका डिफरेंशिएशन कैसे करते हैं? Using the quotient rule. Quotient rule क्या कहता है? क्वोशेंट रूल कहता है जो भी आपका डिनोमिनेटर है उसका स्क्वायर कर दीजिए, डिनोमिनेटर को रोकिए, न्यूमरेटर को ठोकिए, मतलब न्यूमरेटर को डिफरेंशिएट कीजिए, फिर बीच में माइनस का साइन लगाइए। प्लीज नोट दिस, बीच में माइनस का साइन लगाइए, फिर न्यूमरेटर को रोकिए और डिनोमिनेटर को ठोकिए, यानी डिनोमिनेटर को डिफरेंशिएट कर दीजिए। This is known as the quotient rule, इसी को कहते हैं क्वोशेंट रूल। अब मैं आपको एक एग्जांपल देके दिखाता हूं। So d by d x of e की power x upon sine x. अब यहां पे आपको दिखाई दे गया कि दो फंक्शंस हैं, एक एक्सपोनेंशियल फंक्शन है, the other one is a trigonometric function जो फ्रैक्शन के फॉर्म में दिया है, न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर के फॉर्म में दिया है। अब इसको अगर अपन डिफरेंशिएट करें तो यहां से क्या आ जाएगा, साइन एक्स का डिफरेंशिएशन, साइन एक्स का स्क्वायर कर देंगे, सो डिनोमिनेटर का स्क्वायर किया, this is sine square x. फिर साइन एक्स को रोका, e की पावर x का डिफरेंशिएशन, सो e की पावर x का डिफरेंशिएशन होता है e की पावर x, तो e की पावर x आ गया, माइनस e की पावर x को रोका और साइन x को ठोका, तो साइन x का डिफरेंशिएशन क्या होता है, सो साइन x का डिफरेंशिएशन होता है cos x। तो टोटल में से अगर अपन e की पावर x कॉमन ले लें तो यह आ जाएगा sin x minus cos x total upon sine square x। ये आ गया हमारा फाइनल आंसर। ये होता है आपका क्वोशेंट रूल। तो इसको कहते हैं क्वोशेंट रूल। तो जब भी हमको दो फंक्शंस दिए हैं in the form of numerator upon denominator और in the form of fractions, then हम क्या करते हैं, क्वोशेंट रूल लगाते हैं और क्वोशेंट रूल लगा के उसको डिफरेंशिएट कर देते हैं। तो क्वेश्चंस देखो, यहाँ पे लेबनीट्स या प्रोडक्ट रूल बताया हुआ है, तो ये लेबनीट्स या प्रोडक्ट रूल वही है जो मैंने आपको बताया, क्वोशेंट रूल भी बता दिया, ये सारी चीजें मैंने आपको बता दी। कॉम्पोजिट फंक्शन मतलब पावर टू दी पावर। अच्छा चलिए एक क्वेश्चन करते हैं और इस क्वेश्चन को जरा करेंगे कैसे ये देखते हैं। सो लेट्स से क्वेश्चन दिया है root over x plus one upon root over x to the power two. So if we want to differentiate this function d by dx of root over x plus 1 upon root over x का होल स्क्वायर, अगर इसको डिफरेंशिएट करना है तो इसको कैसे डिफरेंशिएट करेंगे? तो इसको डिफरेंशिएट करने के लिए देखिए क्या करेंगे। सबसे पहले या तो आप इसको दो तरीके से करते हैं, या तो आप इसको पहले स्क्वायर ओपन अप कर दीजिए फिर डिफरेंशिएट कीजिए, या फिर आप यहाँ पे चेन रूल लगा के डिफरेंशिएट कीजिए। आई थिंक ज्यादा इजी होगा अगर हम इसको ओपन अप कर दें और फिर डिफरेंशिएट करें। तो अगर इसको ओपन अप करके डिफरेंशिएट करेंगे तो ये हो जाएगा d by d x of root x का स्क्वायर करेंगे तो ये हो जाएगा x plus one upon x plus two. So इसका डिफरेंशिएशन हो गया। अब एक चीज समझिएगा, यहाँ से एक चीज जो मैं आपको बताने वाला हूं। सो, जब भी हमको डिफरेंशिएशन करना होता है अलग-अलग फंक्शंस का which are either related by plus और माइनस ऑपरेशन, तो कभी भी अगर हमको बहुत सारे अलग-अलग फंक्शंस दिए हैं जिनका डिफरेंशिएशन करना है जो आपस में कनेक्टेड हैं, या तो प्लस वाले ऑपरेटर के साथ या माइनस वाले ऑपरेटर के साथ, मतलब प्लस माइनस बीच में अगर लगा हुआ है, तो हम क्या करते हैं इसके लिए हम एक एक को पकड़ के अलग अलग ठोकते हैं, मतलब अलग अलग डिफरेंशिएट करते हैं। So this will become d by d x of f x प्लस माइनस का जो भी साइन आएगा वही लगाएंगे, d by d x of g x, फिर प्लस माइनस का जो भी साइन आएगा वो लगाएंगे d by d x of h x. अब जो डेरिवेटिव होता है, अगर आप बुक में देखेंगे या नॉर्मली जो डेरिवेटिव होता है एफ एक्स का, उसको हम लोग डिनोट करते हैं एफ डैश एक्स से। सो जब इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये आ जाएगा f dash x, whatever is the sign ये आ जाएगा g dash x, whatever is the sign ये आ जाएगा h dash x. So this h dash, g dash and f dash are representing that जो हमारा ओरिजिनल फंक्शन था ये उसका डेरिवेटिव है। तो जब अपन अभी आगे क्वेश्चंस करेंगे, जो कंपटीशन में क्वेश्चंस आते हैं उसमें इसी तरीके से मेंशन रहता है। तो याद रखना है, समझना है कि अगर जो भी फंक्शन दिया है अगर उसका डैश लगा है सो that means उसका डेरिवेटिव दिया है। अब इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को करने के लिए हमने क्या करना है, इसको डिफरेंशिएट करना है। तो x का डिफरेंशिएशन हो गया वन, वन अपॉन एक्स का डिफरेंशिएशन कैसे करेंगे, तो देखिए वन अपॉन एक्स का डिफरेंशिएशन के लिए लिख सकते हैं d by d x of one upon x. So this is actually what, this is actually d by dx of x to the power minus 1. भाई अगर यहाँ पे x डिनोमिनेटर में है, if you want to shift it to the numerator part, तो इसकी जो पावर हो जाएगी वो हो जाएगी माइनस वन। अब ये माइनस वन आगे आ जाएगा, x to the power minus one minus one, तो ये क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा minus one x to the power minus two, which can be written as minus one upon x square. तो अगेन ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप डायरेक्टली याद कर लीजिए। वन अपॉन एक्स का जो डिफरेंशिएशन होता है that is minus one upon x square, directly इसको याद कर सकते हैं। लेकिन ये आया कहां से, तो ये आया बेसिकली यहां से, वही x to the power n वाला जो नॉर्मल डिफरेंशिएशन का पहला डिफरेंशिएशन का फॉर्मूला था ये वहीं से आया। सो वन अपॉन एक्स का डिफरेंशिएशन हो जाएगा minus one upon x square, constant two है, याद रखिएगा हमेशा कांस्टेंट का जो डिफरेंशिएशन होता है वो किसके बराबर होता है, जीरो के बराबर होता है। कांस्टेंट को जब भी ठोका जाएगा, कांस्टेंट को जब भी डिफरेंशिएट करा जाएगा, the answer will always be zero, वो हमेशा जीरो के बराबर आएगा। इसके बाद करते हैं कुछ क्वेश्चंस, जैसे ये वाला क्वेश्चन है, कह रहा है find the derivative of tan of two x plus three. So tan of two x plus three का डेरिवेशन करना है। इसको करने से पहले एक हमने अभी फॉर्मूला पढ़ रहे थे जिसको मैंने कहा मैं आपको बताता हूं। फॉर्मूला था d by d x of a x plus b की पावर एन। इसका डिफ्रेंसिएशन अगर करेंगे तो यहाँ पे हम लगाएंगे चेन रूल। तो चेन रूल में हम क्या करते हैं, अगेन जैसा मैंने आपको बताया, हम बाहर से डिफ्रेंसिएशन करना शुरू करते हैं और धीरे-धीरे अंदर आते हैं। तो सबसे पहले जब बाहर से डिफ्रेंसिएशन करना शुरू करेंगे तो सबसे पहले बाहर हमको मिलेगा पावर एन, that is आप इसको मन में सोचिए, मन की आंखों से देखिए as x, x to the power n, x to the power n का डिफ्रेंसिएशन क्या होता है, सो इसका डिफ्रेंसिएशन होता है n X to the power n minus one. तो हमने क्या किया, ये जो n था ये कूद के आगे आ गया, ये जो फंक्शन था इसको एज इट इज लिख लिया to the power n minus one, then multiplied by chain rule लगाएंगे। अब इसके अंदर जाएंगे, तो जब इसके अंदर गए ए एक्स प्लस बी आया, ए एक्स का डिफ्रेंसिएशन क्या होगा? तो देखिए कभी भी अगर हम डेरिवेटिव निकालते हैं किसी भी फंक्शन का, ठीक है, और उस फंक्शन के आगे अगर कोई भी कांस्टेंट लगा है तो हम क्या करते हैं, कांस्टेंट को रोकते हैं और फंक्शन को ठोकते हैं। मतलब whenever you will have a constant in front of a variable, आप कांस्टेंट को बाहर निकाल लोगे, कांस्टेंट को रोक दोगे और उस वेरिएबल को ठोक दोगे, मतलब डिफरेंशिएट कर दोगे। तो यहां पे कांस्टेंट है a, आपने a को रोका, x का डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा, x का डिफरेंशिएशन हो जाएगा one plus b is a constant. अभी मैंने आपको बताया था कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन क्या होता है, जीरो। सो जो फाइनल आंसर आएगा आपका यहां से वो आ जाएगा n a a x plus b to the power n minus one. यही है आपका चेन रूल जो हमने यहाँ पे ए एक्स प्लस बी की पावर एन में लगाया है। I hope this is clear to you. अब ये वाला रूल अगर यहां पे लगाया जाए तो देखिए सबसे बाहर से इसको पकड़ें और अंदर डिफरेंशिएट करें, ठीक है। तो बाहर से अगर पकड़ के अंदर डिफरेंशिएट करें तो सबसे बाहर हमको क्या दिखाई देगा, सबसे बाहर हमको दिखाई देगा टैन। टैन का डिफरेंशिएशन क्या होता है, सो टैन का डिफरेंशिएशन होता है सर सेक्स स्क्वायर। तो ये हो गया sec square two x plus three. ये जो टू एक्स प्लस थ्री है इसको मन की आंखों से एक्स की तरह देखो तो जो भी टैन था, टैन का डिफरेंशिएशन सेक्स स्क्वायर, और जो भी एंगल था इस एंगल को हमने एज इट इज कॉपी कर दिया, दैट्स इट। फिर हम क्या करेंगे, इसके और अंदर जाएंगे, ठीक है। एक बहुत अच्छा फेमस गाना है जगजीत सिंह का, पता नहीं तुम लोग ने सुना है कि नहीं सुना है, अब तुम लोग जेनजी हो तो हो सकता है ना सुना हो, लेकिन आजकल Instagram रील्स पे भी बहुत ज्यादा आ रहा है। गाना है कुछ इस तरीके से, जिस्म की बात नहीं है उनके दिल तक जाना था, लंबी दूरी तय करने में वक्त तो लगता है। सो गाना जो है वो है वक्त तो लगता है, उस गाने को सुनिएगा, बहुत बेहतरीन गाना है। शायद आप लोग को उतना समझ में ना आए, लेकिन अगर थोड़ा सा अच्छी म्यूजिक लाइक करते हैं, यो यो हनी सिंह बादशाह को छोड़ के, अगर अच्छी सही में अच्छी म्यूजिक तो जगजीत सिंह को सुनिए, बहुत बेहतरीन उसकी उनकी म्यूजिक है। तो यहाँ पे वही है, जिस्म की बात नहीं है, उनके दिल तक जाना है। तो बाहर से डिफरेंशिएट करते हुए दिल तक उतरना है, अंदर तक जाना है। तो बाहर हमने डिफरेंशिएट किया टैन को तो sec square two x plus three आया। फिर टू एक्स प्लस थ्री का अगर डिफरेंशिएशन करेंगे तो टू को रोका, एक्स का डिफरेंशिएशन हो गया one plus three is a constant, constant का डिफरेंशिएशन जीरो। सो फाइनल आंसर आ गया two sec square two x plus three. चलिए let's come to the next question. Next question है sine x square plus five. अब ये दो कौड़ी का क्वेश्चन हो गया, इसका डायरेक्टली आंसर क्या आ जाएगा, इसका आ जाएगा cos x square plus five, और एक्स स्क्वायर प्लस फाइव का डिफरेंशिएशन करेंगे तो ये आ जाएगा एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन टू एक्स, फाइव का differentiation zero. So the final answer is two x cos x square plus five. तो ये डायरेक्टली आप अभी करने लगोगे अगर आपकी स्पीड बन जाएगी और अगर आपको बेसिक्स आते हैं अच्छे से तो आपको इसमें कोई भी दिक्कत नहीं होगी। Sine a x plus b का डिफरेंशिएशन करेंगे तो क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा cos a x plus b, और ए एक्स प्लस बी का डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो ए आगे आ जाएगा। So this is cos a x plus b a times. ये है बढ़िया क्वेश्चन, इसको करिए, बताइए क्या आएगा। ये है बेहतरीन question, sec of tan of root x. ये है question, sec of tan of root x, इसका डेरिवेटिव निकालना है। अब यहाँ पे लगेगा चेन रूल, जो थोड़ा सा लंबा चेन रूल है। क्या करना है इस चेन रूल में? तो चेन रूल में करना ये है कि इसको डिफ्रेंशिएट करना है। तो सबसे पहले बाहर से, बाहर से दिल तक जाना है, अंदर तक जाना है। तो बाहर सेक का डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो सेक का डिफ्रेंसिएशन क्या होता है? सेक का होता है सेक एक्स टैन एक्स। तो sec whatever is the angle उसको एज इट इज लिख लिया, sec into tan whatever is the angle इसको एज it is, as it is लिख लिया, ठीक। तो ये हो गया sec x into tan x. तो हमने इसके अंदर जो दिया हुआ है इस पूरी चीज को ट्रीट कर लिया, मन में समझ लिया एज एक्स। तो सेक जो भी एंगल है इंटू टैन जो भी एंगल है, क्योंकि ये सेक का डिफ्रेंसिएशन होता है। अब इसके अंदर जाएंगे तो अंदर जब जाएंगे तो सब इसके जैसे ही अंदर जाएंगे हमको मिलेगा टैन। टैन का डिफ्रेंसिएशन क्या होता है? Sec square. तो हमने मल्टीप्लीकेशन का साइन लगाया, ये हो जाएगा sec square, whatever is the angle वो एंगल एज इट इज आ गया। तो टैन का डिफ्रेंसिएशन हो गया सेक स्क्वायर, और टैन के साथ जो भी एंगल था वो एज इट इज एंगल लिख लिया। अब क्या करेंगे, इसके दिल तक जाना है तो और अंदर जाना है, रूट एक्स का डिफ्रेंसिएशन करना है। सो रूट एक्स का डिफ्रेंसिएशन क्या हो जाएगा? रूट एक्स का डिफ्रेंसिएशन हो जाएगा one upon two root x, one upon two root x. So final answer कुछ इस तरीके से आएगा। ये थोड़ा सा लंबा है देखने में, थोड़ा सा खतरनाक सा दिख रहा है, पर टेंशन नहीं लेनी है बहुत ज्यादा, आराम से यही आंसर है, यही फाइनल इसका आंसर है। चलिए इसके बाद बात करेंगे derivative of inverse trigonometric function. So inverse trigonometric functions के डेरिवेटिव्स करने वाले हैं। सो इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में कौन कौन से आते हैं? सो साइन इनवर्स एक्स का differentiation, cos inverse x, cot inverse x, tan inverse x, cot inverse x, ये सारे डिफरेंशिएशन यहाँ पे आते हैं। अब ये वाले क्वेश्चंस कैसे करेंगे देखिए, तो देखिए अब ये सब्स्टिट्यूशन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और इनको समझिएगा ये सब्स्टिट्यूशन चलते कैसे हैं। अगर ये सब्स्टिट्यूशन समझ गए तो आपकी लाइफ झिंगा लाला। सो अगर आपको फंक्शन दिया है इस फॉर्म में under root of a square minus x square के फॉर्म में, तो यहाँ पे क्या सब्स्टिट्यूट किया जाए जिसकी वजह से ये अंडर रूट हट जाए। तो ये जो हमारे सब्स्टिट्यूशंस हम कर रहे हैं वो बेसिकली उसका ऑब्जेक्टिव ये है कि हम अंडर रूट यहाँ से रिमूव करें। नाउ ये अंडर रूट कैसे रिमूव हो सकते हैं? इस अंडर रूट को रिमूव करने के लिए देखिए आपने क्लास टेंथ में तीन आइडेंटिटीज पढ़ी थी। क्या क्या आइडेंटिटीज पढ़ी थी आपने? पढ़ा था sine square x plus cos square x is equals to one, ये एक आपने आइडेंटिटी पढ़ी थी। दूसरी आइडेंटिटी आपने पढ़ी थी sec square x is equals to one plus tan square x. तीसरी आइडेंटिटी आपने पढ़ी थी cosec square x Cosec square x is equals to one plus cot square x. So ये तीन आइडेंटिटीज आपने क्लास टेंथ में पढ़ी थी, आई होप आपको ये याद होंगी। नहीं याद है तो अभी याद कर लो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब sine square x plus cos square x अगर वन के बराबर है, यहाँ से दो आइडेंटिटीज हम और डिराइव कर सकते हैं। कौन कौन सी identities? So what we can do is, अगर हम इस कॉस स्क्वायर एक्स को राइट साइड शिफ्ट कर दें तो साइन स्क्वायर एक्स की वैल्यू आ जाएगी one minus cos square x के बराबर, एंड अगर साइन स्क्वायर एक्स को उधर शिफ्ट कर दें तो कॉस स्क्वायर एक्स की वैल्यू आ जाएगी one minus sine square x के बराबर। तो ये जो एक आइडेंटिटी है, इस आइडेंटिटी से हमने दो आइडेंटिटीज और डिराइव की। Now next identity, sec square x is one plus tan square x. तो यहां से क्या क्या आ सकता है, इस tan square को इधर ले जाइए तो यहां से आ गया sec square x minus tan square x is equals to one. एक तो ये आइडेंटिटी आ गई। दूसरी आइडेंटिटी क्या आ गई? दूसरी आइडेंटिटी आ गई, अगर हम इस वन को इधर ले जाएं तो यह आ गया sec square x minus one is equals to tan square x. तो sec square x minus one is equals to tan square x. अब एक आपको यहाँ पे एक चमत्कारी चीज बताता हूं। ये जो पर्टिकुलर आइडेंटिटी है ना, इस आइडेंटिटी पे हर साल NDA में, JEE में बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं, लेकिन बच्चा कंफ्यूज हो जाता है, निकाले तो निकाले कैसे। क्वेश्चन किस तरीके से आते हैं, देखिए sec square x minus tan square x one के बराबर होता है। अगर यहाँ पे आप फॉर्मूला देखें तो ये है a square minus b square का फॉर्मूला। यहाँ पे आपको sec square x minus tan square x अगर वन के बराबर है तो यहाँ से क्या हम sec x plus tan x की वैल्यू निकाल सकते हैं। तो देखो यहाँ से sec x plus tan x की वैल्यू कैसे निकल सकती है। सो इसको लिख सकते हैं sec x minus tan x into sec x plus tan x is equals to one, क्योंकि ये a square minus b square का फॉर्मूला बन गया। अब यहां से अगर अपन sec x minus tan x की वैल्यू निकालें तो ये आ जाएगा one upon sec x plus tan x, and यहां से अगर अपन sec x plus tan x की वैल्यू निकालें तो यहां से आ जाएगा one upon sec x minus tan x। तो ये आइडेंटिटीज कभी कभी, कभी कभी क्या, ये आइडेंटिटीज बहुत बार कंपटीशन में अप्लाई होती हैं और डायरेक्ट बेस पे अगर आपको ये आइडेंटिटी याद है कि sec x minus tan x one upon sec x plus tan x के बराबर होता है, या sec x plus tan x one upon sec x minus tan x के बराबर होता है, आप डायरेक्ट ये आइडेंटिटी लगा के विद इन टेन सेकेंड्स आंसर कर सकते हैं क्वेश्चन को, क्योंकि क्वेश्चन डायरेक्टली इस पर्टिकुलर फॉर्मूले पे बेस्ड होता है। अब ये फॉर्मूला डायरेक्टली आपको नहीं पढ़ाया जाता, आपको ये आइडेंटिटी पढ़ाई जाती है, पर ये फॉर्मूला इस आइडेंटिटी से डिराइव्ड है और यही हो जाता है कंपटीशन में। कंपटीशन में कुछ भी ऐसा नहीं है कि जो अलग चीज पूछी जा रही है, ट्वेल्थ से बाहर का पूछा जा रहा है, इलेवन ट्वेल्थ का ही कॉन्सेप्ट आता है, बस जो आपने कॉन्सेप्ट पढ़े उसी का एडवांस वर्जन एक स्टेप आगे वही पूछा जाता है और वहां पे जो कर लेता है उसका सिलेक्शन हो जाता है। सो ये चीज एक बार इंपॉर्टेंट थी तो मैंने सोचा आपको बता दूं।
बाकी जिसको कंपटीशन की अभी ज़्यादा टेंशन नहीं है वो छोड़ दे, कोई बात नहीं, लेकिन जो फ्यूचर में कंपटीशन के लिए प्रिपेयर कर रहा है उसके लिए काफ़ी अच्छी चीज़ है, राइट। तो यहाँ से एक ये और आइडेंटिटी आई। अब यहाँ पे देखिए ये भी दो आइडेंटिटी, ये भी एक आइडेंटिटी दी है। अब यहाँ से अगर देखें तो यहाँ से भी आ जाएगा cosec square x minus cot square x is equals to one. तो यहाँ से भी वही वाली आइडेंटिटी बन जाएगी, क्या, cosec x plus cot x is one upon cosec x minus cot x and cosec x minus cot x is one upon cosec x plus cot x. अगर आप लिख रहे हैं, पढ़ रहे हैं तो इसको लिख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, कॉम्पिटिशन में आता है। इसके बाद अगर हम इस वन को इधर शिफ्ट कर दें तो यहां से हो जाएगा cosec square x minus one is equals to cot square x. अब ये तीन आइडेंटिटीज थी, उन तीन आइडेंटिटीज से दो दो आइडेंटिटीज और डिराइव हुई हैं और ये जो हमने डेरिवेशन किया है अब ये काम आएगा यहाँ पे डिफरेंशिएशन में, जब हम डिफरेंशिएशन करते हैं इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस का। कैसे काम आएगा ये देखिए। तो सबसे पहले अगर आपको कोई फंक्शन दिया है which is in the form of a square minus x square, तो a square minus x square को हमको क्या करना है, हम ये चाहते हैं कि यहाँ से ये अंडर रूट को हटा दें। अंडर रूट को हटाने के लिए हम यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर सकते हैं क्या, हम x को सब्सटीट्यूट कर सकते हैं एज ए साइन थीटा या फिर ए कॉस थीटा। सर अगर a sine theta a cos theta लगाएंगे तो क्या फर्क पड़ेगा, कैसे कर सकते हैं ये सब्सटीट्यूशन, ये समझा दीजिए। तो ये समझिए भाई, अगर x की जगह आपने a sin theta substitute किया है तो ये हो गया under root of a square minus x square क्या हो जाएगा, a square sine square theta. अब यहां से a कॉमन ले लीजिए तो ये हो गया under root of a square one minus sine square theta. अब देखिए ये आइडेंटिटी आपने पढ़ी है ना, one minus cos square theta and one minus sine square theta, ये किसके बराबर है, एक ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के स्क्वायर के। तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा under root of a square one minus sine square theta किसके बराबर, कॉस स्क्वायर थीटा के बराबर, ठीक। अब ये कॉस स्क्वायर थीटा है और यहाँ ए स्क्वायर है, अब ये जब बाहर निकलेगा तो ये किसके बराबर आ जाएगा, ये आ जाएगा ए कॉस थीटा के बराबर। सो ये किसके बराबर आ गया, ए कॉस थीटा के बराबर। तो जहां यहाँ पे पूरा का पूरा रूट था, ये रूट हट गया और हमको क्या मिल गया, डायरेक्टली ए कॉस थीटा। अब आपके मन में आएगा सर क्वेश्चन तो एक्स के टर्म्स में था, आपने तो थीटा के टर्म्स में निकाला है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। आई होप आपने आईटीएफ पढ़ लिया होगा। अगर यहाँ पे एक्स को हमने सब्सटीट्यूट किया है एज ए साइन थीटा, तो यहाँ से थीटा की वैल्यू क्या आ जाएगी, सो अगर एक्स बराबर है ए साइन थीटा के तो एक्स अपॉन ए बराबर है साइन थीटा के, राइट। इस साइन को इधर ले जाइए तो ये हो जाएगा sine inverse x by a is equals to theta. तो यहाँ से थीटा की वैल्यू किसके बराबर आ गई, थीटा की वैल्यू बराबर आ गई sine inverse x by a. तो अब फाइनली हम यहाँ पे थीटा की जगह ये वैल्यू सब्सटीट्यूट करके फिर उसको आराम से डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। तो जो हमारा डिफ्रेंशिएशन वाला पार्ट है वो इजी हो जाता है, क्योंकि रूट का डिफ्रेंशिएशन कॉम्प्लेक्स होता है, फिर उसके अंदर चेन रूल लगाओगे और कॉम्प्लेक्स हो जाएगा। ईजी कैसे हो जाएगा, ईजी हो जाएगा अगर आप इसमें क्या करो, चेन सब्सटीट्यूशन कर लो। तो अगर a square minus x square है तो आपको या तो सब्सटीट्यूट करना है ए साइन थीटा या सब्सटीट्यूट करना है ए कॉस थीटा। अब दूसरा सवाल जो आपके मन में आ सकता है, सर ये कैसे पता चलेगा कि कहाँ ए साइन थीटा लगाना है और कहाँ ए कॉस थीटा लगाना है? तो समझिए, अगर आपको इस तरीके का कोई क्वेश्चन दिया है, बाहर दिया है कॉस इनवर्स, अंदर दिया है under root a square minus x square, और इसका आपको डेरिवेटिव निकालना है, you have to differentiate this function, इसको डिफरेंशिएट करना है। तो अब इसके लिए आप क्या करेंगे समझिएगा। तो जैसा कि आईटीएफ में आपने पढ़ा था कि अगर बाहर कॉस इनवर्स है तो हमारा ऑब्जेक्टिव, हमारा काम ये होना चाहिए कि अंदर हम कॉस बना ले जाएं। उससे क्या होगा, कॉस इनवर्स से कॉस कैंसिल हो जाएगा। तो अगर बाहर कॉस इनवर्स है, आपको अंदर क्या बनाना है, कॉस बनाना है। अब कॉस बनाने के लिए आप क्या करेंगे, एक्स की जगह पुट करेंगे ए साइन थीटा। तो जब आप एक्स की जगह ए साइन थीटा पुट करेंगे तो ये अंदर से जब पूरा सॉल्व करेंगे क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा a cos theta, right, cos के टर्म्स में आ जाएगा। वेयर एज अगर यही क्वेश्चन ऐसे दिया है d by d x of sine inverse under root a square minus x square, तब आप क्या करेंगे, तब सर बाहर अब साइन इनवर्स दिया है तो अंदर हमको क्या बनाना है, अंदर बनाना है साइन। अंदर साइन बनाने के लिए एक्स की जगह क्या रखेंगे बताइए, अंदर अगर साइन बनाना है तो एक्स की जगह क्या रखेंगे बताइए भाई, अंदर अगर साइन बनाना है तो एक्स की जगह क्या रखेंगे। इंप्रूवमेंट का फॉर्म अभी आउट नहीं हुआ है, जुलाई में होगा भाई। इंप्रूवमेंट का लेवल का paper Cristiano Ronaldo C R seven, वही लेवल जो आपके बोर्ड का पेपर का लेवल था, वही वही लेवल आएगा। तो अगर d by d x और sine inverse a square minus x square करेंगे तो एक्स की जगह क्या रखा जाए, यस एक्स की जगह हम रख दें यहाँ पे ए कॉस थीटा। तो ए कॉस थीटा रखने पे क्या हो जाएगा, ये ए कॉस थीटा से साइन इनवर्स जो ये कॉस थीटा है ये आ जाएगा one minus cos square theta which is sine square theta, तो ये साइन के टर्म्स में आ जाएगा, साइन इनवर्स से साइन कैंसिल हो जाएगा और मजेदार काम हो जाएगा। तो ये हो गया भाई इसका आंसर, ठीक है। तो इस तरीके से सब्सटीट्यूट करना। अब दूसरा सब्सटीट्यूशन देखो, तो अगर आपको सब्सटीट्यूशन दिया है कुछ इस तरीके से, सो अगर आपको सब्सटीट्यूशन दिया है under root of x square minus a square, तो x square minus a square में आपको क्या रखना है, यहाँ पे आपको रखना है एक्स की जगह एज ए सेक थीटा या फिर ए कोसेक थीटा। इससे फायदा क्या होगा, इससे फायदा ये होगा अगर आपने सेक रखा है तो ये टैन के टर्म्स में कन्वर्ट हो जाएगा, अगर कोसेक रखेंगे तो ये कॉट के टर्म्स में कन्वर्ट हो जाएगा। कैसे हो जाएगा देखिए, तो अगर x की जगह ए सेक थीटा रखेंगे तो ये आ जाएगा a square sec square theta minus a square, यहां से आपने ए स्क्वायर को अगर कॉमन ले लिया तो बचेगा sec square theta minus one. अब sec square theta minus one किसके बराबर होता है, सो ये बराबर होता है टैन स्क्वायर थीटा के, तो ये हो गया a square tan square theta. अब a square tan square theta को क्या लिख सकते हैं, ये आ जाएगा ए टैन थीटा, राइट। तो अगर x square minus a square है तो x की जगह या तो आप a sec theta रखो या a cosec theta रखो। अगर tan के टर्म्स में बनाना है तो sec theta रखो। अगर sec theta कब रखेंगे, जब हमको बनाना है tan के टर्म्स में, और cosec theta कब रखेंगे, जब हमको बनाना है कॉट के टर्म्स में। तो ये आपको दिमाग में रखना होगा। ये अगर आप लिख लीजिए तो आपका ये क्वेश्चन कभी भी गलत नहीं होगा, आप आराम से सब्सटीट्यूट कर ले जाओगे, ठीक। दूसरा, अगर आपको दिया है अंडर रूट में x square plus a square के फॉर्म में, तो आपको क्या करना है, तो यहाँ पे आपको x की जगह रखना है a tan theta या फिर a cot theta. तो या तो x के टर्म्स में रख लीजिए a tan theta या फिर x के टर्म्स में रख लीजिए a cot theta. फायदा क्या होगा यहाँ पे देखिए, तो ये हो जाएगा under root a square tan square theta plus a square, a square अगर आपने कॉमन ले लिया तो ये हो गया tan square theta plus one. अब tan square theta plus one किसके बराबर होता है, सेक्स स्क्वायर थीटा के, तो ये हो गया a square sec square theta, और अंडर रूट से निकालोगे तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा ए सेक थीटा। अगेन वही वाली बात, आप ए टैन थीटा तब रखेंगे जब आपको इसको सेक के टर्म्स में कन्वर्ट करना है, एंड ए कॉट थीटा आप तभी रखेंगे जब आपको इसको कोसेक के टर्म्स में कन्वर्ट करना है। तो जिस टर्म में कन्वर्ट करना है, जहां तक पहुंचना है, जो हमारी मंजिल है, उस मंजिल, वो मंजिल हमारे दिमाग में होनी चाहिए, डेस्टिनेशन हमारे दिमाग में होनी चाहिए, और फिर उसके हिसाब से हम अपना जो जर्नी है वो प्लान करेंगे। तो वही है, अगर हमको टैन थीटा तक पहुंचना है तो हम सेक थीटा तक पहुंचना है तो हम टैन थीटा रखेंगे, अगर टैन थीटा तक पहुंचना है तो सेक थीटा रखेंगे, कॉट थीटा तक पहुंचना है तो कोसेक थीटा रखेंगे, कोसेक थीटा तक पहुंचना है तो कॉट थीटा रखेंगे। This is how we have to do it. कभी भी अगर अंडर रूट में a minus x a plus x आए, अगर अंडर रूट में a minus x आ जाए या अंडर रूट में a plus x आ जाए, तो बहुत ही आसान है, आपको x की जगह सिर्फ a cos theta put कर देना है। ऐसा करने से क्या होगा, ऐसा करने से दो आइडेंटिटीज बनेंगी, one minus cos two theta वाली आइडेंटिटी और one plus cos two theta वाली आइडेंटिटी। अब ये दो आइडेंटिटीज बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, जो क्लास इलेवेंथ में भी आपने पढ़ी हैं, आईटीएफ में भी आपने पढ़ी हैं, डिफरेंशिएशन में आप पढ़ रहे हो, इंटीग्रेशन में भी पढ़ने वाले हो। So one plus cos two theta ये बराबर होता है टू कॉस स्क्वायर थीटा के बराबर, और one minus cos two theta ये बराबर होता है टू साइन स्क्वायर थीटा के बराबर। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट आइडेंटिटीज हैं, इनको जरूर याद कर लीजिए। ये क्लास इलेवन में भी आपने किया था अगर आपने सही में पढ़ाई की थी तो, और अगर ये क्लास ट्वेल्थ में की है तो भी आता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस फॉर्मूले को लिख लीजिए। ये इस तरीके से सब्सटीट्यूशन करना है ताकि हमारे सारे क्वेश्चन जो हैं वो हम बेहतरीन तरीके से सॉल्व कर पाएँ। ठीक है, चलिए अब आ जाते हैं कुछ क्वेश्चंस पे। कैसे क्वेश्चन, जैसे ये है, देखिए कह रहा है y is equals to sine inverse x Y is equals to sine inverse x under root one minus x square, prove that one minus x square dy by dx minus xy is equals to 1। ये हमको यहाँ पे प्रूव करना है। अब इसको कैसे प्रूव कर सकते हैं देखिए, सो, इसको प्रूव करने के लिए या तो हम इसको यहीं पे डिफ्रेंशिएट कर दें, या आसान तरीका क्या है, आसान तरीका है कि इसको अगर हम लेफ्ट हैंड साइड भेज दें तो क्वेश्चन रूल की जगह प्रोडक्ट रूल लगाना पड़ेगा, और हमको प्रोडक्ट रूल लगाना ज़्यादा ईजी है as compare to quotient rule, right. तो हमने इसको ऊपर भेज दिया तो ये हो गया y times under root one minus x square is equals to sine inverse x. Now let's differentiate this function. तो differentiating with respect to x, अच्छा ये आपको हर बार लिखना है, जितनी बार आप डिफरेंशिएट करोगे you have to write differentiating with respect to x, ठीक। तो कुछ कायदे कानून होते हैं जो लिखने पड़ते हैं, तो ये लिखना है आपको। अब अगर आप यहाँ पे देखें तो ये दो फंक्शंस है, y और एक फंक्शन है under root one minus x square. तो ये जो दोनों फंक्शंस हैं किस फॉर्म में है, प्रोडक्ट के फॉर्म में है। तो लगेगा प्रोडक्ट रूल। प्रोडक्ट रूल लगाने के लिए y को रोका, इसका डिफरेंशिएशन करेंगे तो ये हो जाएगा d by d x of under root one minus x square plus under root one minus x square को रोका d by d x of y is equals to sine inverse x का डिफरेंशिएशन करेंगे तो हमको पता है साइन इनवर्स एक्स का डिफरेंशिएशन होता है one upon under root one minus x square, तो इसका डिफरेंशिएशन हो गया। अब लेफ्ट साइड पे हमने प्रोडक्ट रूल लगाया, इसको अप्लाई कर लेते हैं, तो y, अब इसका डिफरेंशिएशन करेंगे तो ये हो जाएगा one upon two under root one minus x square, फिर इसके अंदर जाएंगे तो वन माइनस एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन हो जाएगा माइनस का टू एक्स प्लस ये हो जाएगा under root one minus x square और d by d x of y, differentiation y का विद रिस्पेक्ट टू एक्स जो होता है वो होता है d y by d x, तो इसको लिख लिया d y by d x is equals to one upon under root one minus x square, ठीक। अब हम यहाँ से क्या कर सकते हैं, देखिए यहाँ टू से ये वाला टू कैंसिल आउट हो गया, ठीक। अब ये जो under root one minus x square है जो डिनोमिनेटर में आ रहा है इसको हम भेज देते हैं लेफ्ट हैंड साइड। क्यों? क्योंकि देखिए सर यहाँ पे जो डिनोमिनेटर आ रहा है, जहाँ पे जो हमारा आर एच एस आ रहा है उस आर एच एस में सिर्फ वन आ रहा है और हम यहाँ पे वन बना सकते हैं अगर इस पर्टिकुलर को लेफ्ट हैंड साइड भेज दें तो जो हमारा डेस्टिनेशन है, हमारा डेस्टिनेशन क्या है, हमको ये प्रूफ करना है। तो अगर हमको ये प्रूफ करना है मतलब हमको यहाँ तक पहुंचना है। अब यहाँ तक पहुंचने के लिए हमने क्या किया, इसको सॉल्व किया, तो ये जो आर एच एस था इसको इधर की तरफ भेज दिया। अब अगर इसको इसके इधर की तरफ भेज देंगे तो क्या हो जाएगा, ये ऊपर चला जाएगा, तो ये हो जाएगा y under root one minus x square negative और एक्स भी था, so minus x y under root one minus x square under root one minus x square plus d y by d x. अब देखिए under root one minus x square under root one minus x square ये क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा वन माइनस एक्स स्क्वायर क्योंकि अंडर रूट का स्क्वायर हो जाएगा, is equals to यहाँ क्या बचा वन। अब देखिए वन माइनस एक्स स्क्वायर से root one minus x square cancel हो गया, क्या बचा यहाँ पे, यहाँ पे बचा dy by d x into one minus x square minus x y, ये वाला माइनस एक्स वाई इधर लिख लिया, so minus x y is equals to one. तो जो हमको प्रूफ करना था वो हमने प्रूफ कर लिया। तो यहाँ से क्या लिख सकते हैं, हेंस प्रूव, ये हमारा हेंस प्रूव हो गया। बताइए, is this clear to each and every one of you, yes और? चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब ये जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसको कैसे करेंगे देखिए। सो इस नेक्स्ट क्वेश्चन को करने के लिए समझिए, y is equals to sine inverse two x upon one plus x square, ठीक। सो बाहर दिया है साइन इनवर्स और अंदर दिया है two x upon one plus x square. अब याद रखिएगा जब भी आपको इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस बाहर दिए हैं और ब्रैकेट के अंदर कुछ दिया है तो आपको पहली कोशिश ये करनी है कि अंदर कुछ ऐसा सब्सटीट्यूट कर ले जाएं जिसकी वजह से ये जो साइन इनवर्स है ये कैंसिल हो जाए। क्या हो जाए, साइन इनवर्स कैंसिल हो जाए। तो इस साइन इनवर्स को कैंसिल करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, तो इस साइन इनवर्स को कैंसिल करने के लिए हमको अंदर साइन बनाना पड़ेगा। अब अंदर साइन कैसे बना सकते हैं, तो अंदर साइन बनाने के लिए बचपन में आपने एक फॉर्मूला पढ़ा था, मतलब क्लास इलेवेंथ में, two tan x upon one plus tan square x, ये किसके बराबर होता था, ये बराबर होता था साइन टू एक्स के बराबर। बताइए क्या ये फॉर्मूला याद है आपको? एक ऐसे ही फॉर्मूला आपने और पढ़ा था, one minus tan square x upon one plus tan square x, ये बराबर होता था कॉस टू एक्स के बराबर। एक ऐसे ही फॉर्मूला आपने और पढ़ा था tan टू एक्स का फॉर्मूला, तो ये बराबर था two tan x upon one minus tan square x. तो ये तीन फॉर्मूले आपने क्लास इलेवेंथ में पढ़े थे ना। These are very important formula, double angle formula. ये फॉर्मूला अगर आपको याद है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं याद है तो आप इसको लिख लीजिए प्लीज़। ये फॉर्मूले अगर आपको याद हैं या नहीं भी याद है, याद कर लीजिए, तो इन फॉर्मूले से बहुत सारा काम ईजी होने वाला है आपका। कैसे ईजी होने वाला है देखिए। सो अगर यहाँ पे हम x की जगह सब्सटीट्यूट कर दें एज tan t या tan theta या tan y कुछ भी, सो x की जगह अगर हम यहाँ सब्सटीट्यूट कर दें tan t, तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा y is equals to sine inverse two tan t upon one plus tan square t। बोलिए हाँ या ना। तो हमने क्या किया, x की जगह tan t substitute किया, तो ये हो गया two tan t upon one plus tan square t। बहुत बढ़िया। ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा y is equals to sine inverse, अब two tan t one plus tan square t, two tan x one plus tan square x इसके बराबर साइन टू एक्स, तो ये किसके बराबर हो गया, ये हो गया साइन टू टी के बराबर, साइन टू टी के बराबर, राइट। अब बाहर साइन इनवर्स है, अंदर साइन है, तो साइन इनवर्स और साइन क्या आ जाएगा यहाँ से, ये डायरेक्टली आ जाएगा y is equals to two t अभी तक हमने डिफ्रेंशिएट नहीं किया है। फंक्शन में कह रहा था, क्वेश्चन में कह रहा था dy by d x find करो, बट अभी तक हमने डिफ्रेंशिएट नहीं किया है। क्यों? क्योंकि अभी हम इसको सिर्फ सिंप्लीफाई कर रहे हैं, ईजियर कर रहे हैं, ताकि हम इसको उस फॉर्म में ले जाएं जहां से हम इसको डिफ्रेंशिएट कर सकें। तो इसको सिंप्लीफाई कर लिया, y is equals to two t के बराबर आ गया। अब इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे, लेकिन उससे पहले t को फिर से चेंज कर लेते हैं। किसके टर्म्स में? T को चेंज कर लेते हैं x के टर्म्स में। तो अगर x tan t के बराबर है तो इस tan को इधर ले जाएंगे तो t की वैल्यू किसके बराबर आ जाएगी? T की वैल्यू आ जाएगी tan इनवर्स x के बराबर। तो t की वैल्यू अगर tan इनवर्स x के बराबर है तो हम इसको लिख सकते हैं y is equals to two tan inverse x। So y बराबर आ गया 2 tan इनवर्स x के। अब इसको डिफ्रेंशिएट कर दें यहाँ से, तो ये हो गया dy by dx is equals to 2 tan inverse x का डिफ्रेंशिएशन होता है 1 upon 1 plus x square. So dy by dx इसके बराबर आ गया, ये आ गया 2 upon 1 plus x square.